Hello dear students, once again welcome back to our channel Gyanlab. I am very happy कि मेरी तबीयत थोड़ी थोड़ी ठीक हो रही है, आवाज़ फिर से वापस आ रही है। I just hope and touch wood कि मेरी वापस से तबीयत खराब ना हो, ताकि मैं फटाफट से आप लोगों को आपके वन शॉट लेक्चर्स प्रोवाइड कर सकूँ और फिर MHT CET का भी हमको मटेरियल स्टार्ट करना है। सो, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपका next chapter, that is plant water and relation. देखो, पहले मैंने सोचा कि मैं Biotechnology वाला चैप्टर दे दूं, फिर मैंने सोचा कि कंट्रोल कोऑर्डिनेशन दे दूं, फिर मैंने सोचा कि आपके पूरे टेक्स्ट बुक में सिर्फ दो चैप्टर बॉटनी से रिलेटेड हैं, चैप्टर नंबर 6 और चैप्टर नंबर 7। तो हम जो जूलॉजी वाला पार्ट है उसमें से ऑलरेडी 5-6 चैप्टर्स कर चुके हैं, जैसे चैप्टर नंबर 1, 2, 3, 4, चैप्टर नंबर 8, ये 5 चैप्टर्स हम ऑलरेडी एनिमल के बारे में पढ़ चुके हैं, मतलब 2, 3, 4 और 8वां चैप्टर, 4 चैप्टर्स ऑलरेडी हम एनिमल्स के बारे में पढ़ चुके हैं। तो अब पहले हम दो बॉटनी के चैप्टर्स कवर करके लेंगे, मतलब आज मैं आपको plant water relation पढ़ाऊंगी, इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको सेवेंथ वाला chapter plant growth and mineral nutrition पढ़ाऊंगी। तो अपना बॉटनी वाला पार्ट कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि इन दोनों चैप्टर्स का भी अच्छा वेटेज है। आपका जो चैप्टर नंबर 6 है इसका बोर्ड्स में अप्रोक्सीमेटली 4 टू 6 मार्क्स का वेटेज है और सीईटी में भी इसका इतना ही वेटेज फॉलो होता है। तो it is not bad, it is not good, it is average. तो ये इतना अगर अपन कर लेंगे तो भी अपना थोड़ा सा मार्क्स सिक्योर हो जाएगा, ठीक है। अब सबसे पहले तो स्टार्टिंग में यही बोल देती हूँ कि जिस बच्चों ने ये चैप्टर पढ़ा ही नहीं है, इस चैप्टर को हाथ ही नहीं लगाया है, तो इस चैप्टर में से आप सबसे पहले इसका जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है एमसीक्यूज वाला, मैच द कॉलम और वेरी शॉर्ट आंसर्स जो होते हैं वो रट्टा मार लो, उतना रट लो तो कम से कम 1-2 मार्क्स आपका फिक्स हो जाएगा। और जिस बच्चे ने इसका वन शॉट वीडियो देख लिया और फिर अगर आप चैप्टर पढ़ रहे हो तो सिर्फ एक्सरसाइज कर लो, 6 में से आपके 3 मार्क्स कंफर्म हो जाएंगे, इतना मैं आपको अश्योरेंस के साथ बोल सकती हूँ, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का अपना chapter, that is plant water in relation. ये वीडियो MHT CET और बोर्ड्स दोनों के स्टूडेंट्स देख सकते हैं। जिन बच्चों ने अभी तक हमारा ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो बच्चा आप ऐप इंस्टॉल करो। ऐप पे आपको बहुत सारा फ्री मटेरियल प्रोवाइड किया गया है, तो ये फ्री मटेरियल में जाके इस चैप्टर का नोट्स और जितने भी अभी तक One Shot Lecture हुए हैं सारे नोट्स आपको ऐप में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। So you can join us on our app and you can take the benefit of free material, ठीक है। ओके, तो चलो सबसे पहले देखते हैं plant water relation के इंट्रोडक्शन में क्या बताया है। अभी सबसे ज्यादा गलती आप लोग क्या करते हो, ये जो बॉक्सेस है इसको छोड़ देते हो, क्योंकि बॉक्सेस में से ही आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, what are the various parts of plant body. Plant के अलग अलग पार्ट्स कौन से होते हैं, root, stem, leaf, flower, fruit, ये अलग अलग पार्ट होते हैं और हर एक पार्ट का अलग अलग फंक्शन होता है। रूट से प्लांट को वाटर मिलता है, रूट से सपोर्ट मिलता है, स्टेम से आपके प्लांट की ब्रांचेस बनती हैं, स्टेम आपके प्लांट को सपोर्ट देता है, हाइट देता है। लीफ फोटोसिंथेसिस करने में हेल्प करता है, गैस एक्सचेंज करने में हेल्प करता है, खाना बनाता है। फ्लावर रिप्रोडक्शन करने में हेल्प करता है, फ्रूट न्यूट्रिशन देता है और सीड डिस्ट्रीब्यूट करने में हेल्प करता है।
Which plant tissues are involved in transport of water and minerals? Water और मिनरल्स ट्रांसपोर्ट करने के लिए कौन से दो टिश्यूज होते हैं? जाइलम एंड फ्लोएम। तो ये दोनों टिश्यूज के बारे में भी हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। अभी आपको एक चीज पता है कि जब आपको पानी को ऊपर की तरफ खींचना होता है तो आपको वाटर पंप लगाना पड़ता है। वाटर पंप हमको क्यों लगाना पड़ता है? और प्लांट में भी ऐसा ही कोई नेचुरल वाटर पंप होता है क्या? क्योंकि प्लांट में भी ग्रेविटी के अगेंस्ट पानी जा रहा है, और जब आप घर पे या बिल्डिंग में पानी ऊपर चढ़ाते हो, अगर आपके बिल्डिंग के ऊपर टंकी लगी है तो ऊपर से पानी नीचे डायरेक्ट आता है ग्रेविटेशन के वजह से। लेकिन जो चौल सिस्टम होता है वहां पे पाइप आपका नीचे होता है, फिर नीचे से पानी ऊपर जाता है, फिर ऊपर से नीचे आता है। घर के अगर टंकी भी, आपके बिल्डिंग में टंकी भी लगी है तो भी वो टंकी में पानी किधर से आता है? साल के बारह महीना थोड़ी बारिश होती है, तो वो टंकी भरने के लिए भी आपको नीचे से ही पानी ऊपर लेके जाना पड़ता होगा ना। तो वो पानी कैसे ट्रांसपोर्ट होता है? वाटर पंप की मदद से। तो उस वाटर पंप मैकेनिज्म का जो सिमिलर मैकेनिज्म है, क्या हमको वो प्लांट्स में भी देखने को मिलता है? बिल्कुल। इसको हम बोलते हैं ट्रांसपिरेशन पुल, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। अब इंट्रोडक्शन में क्या बताया है, देखो प्लांट्स की अच्छी ग्रोथ के लिए प्लांट्स को भी बहुत सारी चीजें चाहिए होती है, जैसे कि water, mineral, nutrient, food and gases, जिसकी मदद से वो फोटोसिंथेसिस कर सके और हमारा फायदा कर सके। प्लांट की जो प्रोडक्टिविटी है वो सबसे ज्यादा किसके ऊपर डिपेंड करती है? नॉन वाटर, मतलब वाटर के ऊपर डिपेंड करती है। और अगर वाटर कम रहा या अवेलेबल नहीं है तो उसकी वजह से उसकी प्रोडक्टिविटी अफेक्ट हो जाती है, कम हो सकती है। ठीक है, वाटर को हम बोलते हैं एलिक्सिर ऑफ लाइफ। ऐसा क्यों बोला जाता है? एलिक्सिर मतलब अपना अमृत। It is the immortal juice जो हमको अमर कर देता है, हमको जिंदगी भर के लिए जिंदा रखता है। बिना पानी के आप एक दिन दो दिन सर्वाइव कर सकते हो, उससे ज्यादा नहीं सर्वाइव कर सकते। ठीक है, तो पानी बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है अपनी लाइफ के लिए, क्योंकि प्लांट की अगर हम बात करें, अपनी बॉडी में तो 70 से 75% वाटर है। प्लांट्स में अगर हम बात करें तो 90 to 95% of most plant cells and tissues they are made up, they are constituted of water. ठीक है, वाटर की मदद से हमारे प्लांट सेल को एक शेप मिलता है, एक आकार मिलता है। टर्जिडिटी मतलब उसका स्वोलन कंडीशन। वाटर के अलग अलग प्रॉपर्टीज होते हैं जिसकी अलग अलग इंपॉर्टेंस है। तो देखो वाटर के प्रॉपर्टीज के बारे में देखते हैं क्या क्या बताया गया है। वाटर रूम टेम्परेचर में लिक्विड फॉर्म में होता है और इसको हम सॉल्वेंट के जैसे यूज करते हैं, मतलब दूसरे मिनरल्स या केमिकल के साथ अगर आप मिक्स करोगे तो वाटर रिएक्ट नहीं करता है, क्योंकि वाटर एक न्यूट्रल कंपोनेंट है, ये एक इनर्ट और इनऑर्गेनिक कंपाउंड है और इनर्ट कंपाउंड किसी भी दूसरे कंपाउंड के साथ रिएक्ट नहीं करता है, इसका खुद का पीएच न्यूट्रल है जब ये प्योर फॉर्म में प्रेजेंट होता है। तो इसीलिए वाटर को हम बेस्ट एक्वियस मीडियम डिक्लेयर कर देते हैं। It is known as the best transporting medium. Nutrients transport करना है तो वाटर से ज्यादा अच्छा लिक्विड मीडियम कोई भी नहीं है। ठीक है, ऐसा क्यों? क्योंकि वाटर के पास कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स है। कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है वो देखने से पहले ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि वाटर के बिना फोटोसिंथेसिस हो ही नहीं सकता, क्योंकि ग्यारहवीं में आपने पढ़ा है फोटोसिंथेसिस का बेसिक रिएक्शन क्या है, CO2 plus H2O, it will give you C six H twelve O six. Robert Hill के एक्सपेरिमेंट में भी यही बताया गया था कि जो ऑक्सीजन है वो वाटर से आता है, वो कार्बन डाइऑक्साइड से नहीं आता है। तो वाटर is very important अगर आप फूड बनाना चाहते हो और ऑक्सीजन रिलीज करना चाहते हो। चलो ये तो बात हो गई फोटोसिंथेसिस की, वापिस आते हैं वाटर पे। वाटर के पास कौन सी स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज होती है? High specific heat, high heat of vaporization और high heat of fusion. High specific heat मतलब क्या होता है? समझो आप अंडा बॉईल कर रहे हो तो आपका जो गैस का टेम्परेचर है, आपको गैस का टेम्परेचर 26 डिग्री से 27 डिग्री पे ट्रांसफर करना है, तो कितना एनर्जी लगता है, कितनी हीट लगती है, उसको बोलते हैं specific heat. The amount of heat required to raise the temperature by 1 degree Celsius. और ये सब्सटेंस के अमाउंट पे डिपेंडेंट नहीं होती है कि कितना ज्यादा सब्सटेंस है उसके हिसाब से आपका हीट पे कुछ असर नहीं पड़ता है। हाई हीट ऑफ वेपराइजेशन मतलब क्या होता है? पानी को वेपराइज करने के लिए जब आप ठंडी में पानी गर्म करके नहाते हो तो जैसे ही पानी में से वेपर्स आना चालू हो जाती है तो उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं स्पेसिफिक हीट ऑफ वेपराइजेशन या high heat of vaporization. So it is the amount of heat that a liquid substance requires to change its phase from liquid to vapor phase. बस लिक्विड से वेपर फेज बनाने के लिए जितना हीट चाहिए उसको बोलते हैं हीट ऑफ वेपराइजेशन, और लिक्विड फेज से सॉरी सॉलिड फेज से लिक्विड फेज बनाने के लिए जितना टेम्परेचर चाहिए उसको बोलते हैं हीट ऑफ फ्यूजन। मतलब आपकी कोई भी चीज सॉलिड फॉर्म में है, जैसे बर्फ सॉलिड फॉर्म में है, तो उसको लिक्विड बनाने के लिए आपको कितना टेम्परेचर रखना पड़ेगा, उस टेम्परेचर को, उस हीट को हम बोलते हैं हीट ऑफ फ्यूजन। तो हीट, स्पेसिफिक हीट का डेफिनेशन, हीट ऑफ वेपराइजेशन और heat of fusion I hope आपको समझ में आ गया। इन तीन प्रॉपर्टीज की वजह से हम बोलते हैं कि वाटर एक थर्मल बफर है, क्योंकि वाटर जल्दी किसी भी प्रॉपर्टी को चेंज नहीं करता है। और ये वाटर की जो अलग अलग प्रॉपर्टीज है ये किसके वजह से है? ये एक खास ब्रह्मास्त्र मॉलिक्यूल के वजह से है जो कि हाइड्रोजन। ऐसा क्या खास है हाइड्रोजन मॉलिक्यूल में? वाटर मॉलिक्यूल्स जो हैं इनके बीच बीच में ये हाइड्रोजन मॉलिक्यूल प्रेजेंट है और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग माना जाता है as compare to other molecules. इस वजह से वाटर मॉलिक्यूल को ब्रेक करने के लिए आपको ज्यादा हीट एनर्जी की जरूरत पड़ती है। और बाकी जो मेटल्स होते हैं उनके बीच में जो बॉन्ड होता है वो बॉन्ड कंपेरेटिवली वीक होता है। तो यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन पूछा है व्हाट इज हाइड्रोजन बॉन्ड, तो it is the bond present between water molecules which requires more amount of heat energy for their breakdown. What is the meaning of specific heat, heat of vaporization हमने अभी देखा। And what are adhesive and cohesive forces, ये तो आपने फिजिक्स में बहुत अच्छे से पढ़ा है। सेम मॉलिक्यूल के बीच के अट्रैक्शन को कोहेशन बोलते हैं और अपोजिट मॉलिक्यूल के बीच के अट्रैक्शन को अधेशन बोलते हैं। समझो ये आपके पानी की ग्लास है, तो पानी के ग्लास के ऊपर जो पानी के ड्रॉप्स चिपके हुए होते हैं, ये आपका वाटर ड्रॉप है और ये आपकी ग्लास है। तो इन दोनों के बीच में जो इधर पे अट्रैक्शन हो रहा है उस अट्रैक्शन को अधेशन बोलेंगे, और जो वाटर वाटर मॉलिक्यूल के बीच का अट्रैक्शन हो रहा है उसको कोहेशन बोलेंगे। तो वाटर क्या बहुत स्ट्रॉन्ग कोहेसिव फोर्स होता है, अधेसिव फोर्स होता है, प्लस वाटर की सरफेस टेंशन कैपेसिटी भी बहुत अच्छी होती है, मतलब वो आ, कम एरिया में भी अपने आप को जल्दी जल्दी ऊपर अपलिफ्ट करवा सकता है। So all these forces, good surface tension, good cohesive and adhesive forces की वजह से वाटर प्लांट्स में इजीली ट्रांसपोर्ट होता है, इसीलिए हम बोलते हैं कि वाटर प्लांट्स में 90 टू 95% प्रेजेंट होता है। So a significant molecule that connects physical world with biological process is nothing but water. तो वाटर है तो हम हैं, हम नहीं, हम कब हैं जब वाटर है, अगर वाटर नहीं तो हम नहीं, ठीक है। अभी वाटर एब्जॉर्बिंग ऑर्गन की बात करते हैं, क्योंकि भाई प्लांट्स वाटर एब्जॉर्ब करता है, कैसे एब्जॉर्ब करता है? लीफ से, स्टेम से, फ्लावर से, फ्रूट से ना। प्लांट वाटर एब्जॉर्ब करता है रूट से, और रूट के कौन से पार्ट से? क्योंकि भाई रूट में तो अलग अलग रीजन होते हैं, मैचुरेशन जोन होता है, रूट हेयर जोन होता है, जोन ऑफ इलांगेशन होता है, मेरिस्टोमेटिक रीजन होता है। तो इनमें से कौन से रीजन में रूट वो वाटर एब्जॉर्ब होता है? आपके रूट हेयर जोन में। तो देखो इधर पढ़ते हैं water absorbing organ, water main root में एब्जॉर्ब होता है, और रूट में भी किधर एब्जॉर्ब होता है? ये आपके रूट हेयर सेल में। टेरेस्ट्रियल प्लांट्स की अगर हम बात करें तो हम वाटर को लिक्विड फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे एपिफाइटिक प्लांट्स होते हैं। एपिफाइटिक प्लांट्स मतलब क्या होते हैं? ऐसे प्लांट जो किसी दूसरे प्लांट के ऊपर लटकते हैं। जैसे कि समझो ये एक बड़ा सा प्लांट है, मेरा जो हाथ है ये एक बड़े से प्लांट का ब्रांच है, और ये जो मेरा माइक है, ये माइक का जो वायर है, समझो ये वायर मेरे हाथ के आजू बाजू में ऐसे लपटा हुआ है, ठीक है। ये जो वायर है ये एक दूसरा प्लांट है जो मेरे प्लांट के ऊपर डिपेंडेंट है। ये प्लांट मेरे प्लांट से पानी सक करेगा या फिर एनवायरमेंट में से मॉइस्चर एब्जॉर्ब करेगा। तो ऐसे प्लांट्स को एपिफाइटिक प्लांट्स बोलते हैं जो वाटर वेपर्स को एयर से एब्जॉर्ब करते हैं, क्योंकि इनके पास एक स्पेशल टाइप का रूट होता है, एपिफाइटिक रूट, और वो रूट कौन से टिश्यू से बनता है? वेलामेन टिश्यू से। ये देखो, ये इनका वेला सॉरी ये इनका वेलामेन टिश्यू है जो इनको आजू बाजू के मॉइस्चर में से वाटर एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। यही चीज आपने ग्यारहवीं में मॉर्फोलॉजी चैप्टर में पढ़ी है, यही चीज आपको सीईटी में आती है, यही चीज आपको बोर्ड में पूछी जाती है कि एपिफाइटिक रूट पानी कैसे एब्जॉर्ब करते हैं। तो they absorb water with because of velamen tissue. और अब हम बात करते हैं अपने नॉर्मल रूट की, जो टेरेस्ट्रियल प्लांट्स होते हैं, जो जमीन में ग्रो होते हैं, मिट्टी में ग्रो होते हैं। तो अपने जो टेरेस्ट्रियल रूट्स हैं उनके पास एक स्पेशल रीजन होता है, zone of absorption. Zone of absorption के पास स्पेशल सेल्स होते हैं जिनको आप एपिडर्मल सेल्स भी बोल सकते हो या एपिब्लेमा सेल्स भी बोल सकते हो। इन एपिब्लेमा सेल्स से एक यूनिसेलुलर हेयर लाइक स्ट्रक्चर निकलता है जिसको हम बोलते हैं रूट हेयर।
ये देखो, ये आपका रूट हेयर का जोन है। अगर आप ध्यान से इसको फोकस करके देखोगे तो एक सेल से सिर्फ एक ही रूट हेयर निकल रहा है, कहीं पे भी आपको एक रूट हेयर से दूसरा ब्रांच निकलते हुए नहीं दिखाई देगा। तो ये आपका एपिडर्मल सेल है, एपिडर्मल सेल से ही आपका रूट हेयर फॉर्म होता है। सेंटर में आपको एक बड़ा सा वैक्यूल देखने को मिलता है, क्योंकि प्लांट सेल के पास वैक्यूल ज्यादा होते हैं, वो उसका फैट स्टोर करते हैं और वेस्ट स्टोर करते हैं। इसी में आपको साइड साइड में साइटोप्लाज्म देखने मिलता है। तो चलो देखते हैं रूट हेयर के बारे में। तो रूट हेयर का स्ट्रक्चर ये साइटोप्लाज्म से एक्सटेंड हुआ है, इसकी लेंथ 1 टू 10 mm लंबी होती है और रूट हेयर बहुत ही टेम्पररी होता है, मतलब इट इज शॉर्ट लिव्ड। इसके लिए एक वर्ड यूज किया है ईफेमरल। ईफेमरल मतलब क्या होता है? जिसकी उम्र कम होती है, जो जल्दी मर जाता है। तो ये रूट हेयर बहुत ही छोटा होता है, कलरलेस स्ट्रक्चर होता है, इसकी कोई ब्रांचेस नहीं होती हैं और ये शॉर्ट लिव्ड होता है और बहुत नाजुक होता है, ठीक है। इसके सेंटर में एक बड़ा सा वैक्यूल है, इस वैक्यूल में इसका फैट और इसका वेस्ट स्टोर होगा। इस वैक्यूल के आजू बाजू में आपको साइटोप्लाज्म दिखाई दे रहा है और साइटोप्लाज्म के बाहर दो मेम्ब्रेन है। ये आपका वैक्यूल है, ये साइटोप्लाज्म है और इस साइटोप्लाज्म के आजू बाजू में आपको दो मेम्ब्रेन दिखाई दे रही है। एक मेम्ब्रेन है सेल मेम्ब्रेन और एक मेम्ब्रेन है सेल वॉल। ये अंदर वाली जो मेम्ब्रेन है ये सेल मेम्ब्रेन है और ये जो बाहर वाली मेम्ब्रेन है ये है सेल वॉल। सेल वॉल को अगर मैं जूम करके देखूं तो ये दो लेयर से बनी है, एक आउटर लेयर और एक इनर लेयर। मैं सेल वॉल की बात कर रही हूँ, किसकी बात कर रही हूँ? सेल वॉल की। जो आउटर लेयर है वो पेक्टिन शुगर से बनती है। मैम पेक्टिन मतलब क्या होता है? It is a combination of sugar and protein. मैंने आपको ये पहले भी बताया है, फिर से बता रही हूँ। किसी भी वर्ड के आगे जब लास्ट में आई इन आता है, I N आता है, तो उसको प्रोटीन के साथ एसोसिएट करते हैं। और जो इनर वॉल है, ये इनर वॉल किससे बनी है? सेल्यूलोज से। किससे बनी है? सेल्यूलोज। तो इसको याद रखने के लिए आप ओपी शॉर्ट फॉर्म याद रख सकते हो, है ना, ओवर पावर। आपका जो आउटर लेयर है वो पेक्टिन से बना है, जो इनर लेयर है वो सेल्यूलोज से बना है, और सेल मेम्ब्रेन सिंगल लेयर है, it is a single layer. अब इन दोनों को मैं इतना डिटेल में क्यों बता रही हूँ, क्योंकि इसकी परमिएबिलिटी अलग अलग है। सेल वॉल फ्रीली परमिएबल है, यानी कि ये सारी चीजों को एब्जॉर्ब कर लेगा, लेकिन आपका जो सेल मेम्ब्रेन है it is selectively permeable. Selectively permeable बोला या सेमी परमिएबल बोला क्या? हाँ, it is selectively permeable. Selectively permeable मतलब क्या होता है, जैसे ऑडिशन राउंड में डांस ऑडिशन देने जाते हो तो कोई भी इंसान ऑडिशन दे सकता है, लेकिन उसमें से सिर्फ कुछ लोगों को ही सिलेक्ट किया जाता है। तो आपका जो सेल वॉल है ये सारी चीजें एब्जॉर्ब कर लेती है, बैक्टीरिया भी एब्जॉर्ब कर लेगी, पानी भी एब्जॉर्ब करेगी, मिनरल्स भी एब्जॉर्ब करेगी, सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेगा। कौन? Cell wall. लेकिन सेल वॉल के अंदर आने के बाद कौन सी चीजें सेल मेम्ब्रेन के अंदर जाएंगी वो आपको डिसाइड करना पड़ता है साइज और फंक्शन के बेसिस पे।
सिलेक्टिवली मेम्ब्रेन मतलब क्या होता है? सिलेक्टिवली परमिएबल यानी कि जो मॉलिक्यूल फंक्शनली इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब होगा, चाहे उसकी साइज छोटी हो या बड़ी हो। अगर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन बोला तो फिर साइज के हिसाब से एब्जॉर्प्शन होता है, अगर सिलेक्टिवली परमिएबल बोला तो फंक्शन के हिसाब से एब्जॉर्प्शन होता है। तो तीन टाइप की परमिएबिलिटी होती है। फ्रीली परमिएबल मतलब सब कुछ एब्जॉर्ब होगा, सेमी परमिएबल यानी छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स एब्जॉर्ब होंगे, बड़े मॉलिक्यूल्स एब्जॉर्ब नहीं होंगे साइज के बेसिस पे, और सिलेक्टिवली परमिएबल बोला तो सिर्फ इंपॉर्टेंट फंक्शन वाले मॉलिक्यूल्स एब्जॉर्ब होंगे, बाकी एब्जॉर्ब नहीं होंगे। So this was about the structure of root hair. Very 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 important diagram. ये डायग्राम आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है और सीईटी में भी आ सकता है। नेक्स्ट आता है वाटर एब्जॉर्प्शन टू रूट। तो देखो आपके जो रूट का आजू बाजू का जो सराउंडिंग एरिया होता है इसको बोलते हैं rhizosphere, the micro environment surrounding the root. जैसे मैं यहाँ खड़ी हूँ तो मेरा ये जो आजू बाजू का एरिया है इसको मैं अपने आजू बाजू का स्पीयर बोलूंगी, ठीक है, अंजलि स्पीयर ऐसा। तो रूट के आजू बाजू के एरिया को राइजोस्फीयर बोलते हैं। अभी वाटर नॉर्मली सॉइल में प्रेजेंट होता है, बट वाटर अलग अलग फॉर्म में होता है। देखो जब आप पानी डालते हो तो उसमें से सबसे ज्यादा पानी ग्रेविटी की वजह से ग्राउंड के अंदर चला जाता है। अब जो पानी ग्राउंड के अंदर चला गया वो पानी आपका रूट एब्जॉर्ब कर ही नहीं पाएगा। मतलब समझो इधर पे आपका रूट है, अब रूट के अंदर रूट हेयर है, ये रूट हेयर पानी एब्जॉर्ब कर पाता उसके पहले ही पूरा पानी आगे चला गया, तो gravitational water is not available for absorption. Gravitational water हम एब्जॉर्ब कर ही नहीं सकते। फिर दूसरा आता है इट इज नॉट अवेलेबल. फिर दूसरा क्या है, आपके सॉइल में छोटे छोटे सॉइल पार्टिकल्स होते हैं। ये सॉइल पार्टिकल्स क्या करते हैं, जैसे ही आप पानी डालते हो मिट्टी में तो ये सॉइल पार्टिकल्स वाटर मॉलिक्यूल को अपने साथ अटैच कर लेते हैं, यानी कि ये अधेशन दिखा देते हैं। और वाटर मॉलिक्यूल के पास तो बहुत स्ट्रॉन्ग अधेसिव फोर्स है, तो इस वाटर को हम बोलते हैं हाइग्रोस्कोपिक वाटर। तो ग्रेविटेशनल वाटर भी अवेलेबल नहीं है क्योंकि वो आगे भाग गया, हाइग्रोस्कोपिक वाटर भी रूट में अवेलेबल नहीं है क्योंकि उसको सॉइल ने ले लिया। अब तीसरा पानी आता है आपका कंबाइंड वाटर। कंबाइंड वाटर मतलब क्या होता है, ऐसा पानी जो केमिकल्स के साथ मिक्स हो जाता है, क्योंकि अपने सॉइल में बहुत सारे फर्टिलाइजर्स और बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, तो आपका अगर वाटर किसी भी केमिकल के साथ मिक्स हो गया तो उसको बोलते हैं कंबाइंड वाटर, और ये वाटर भी आपका रूट एब्जॉर्ब नहीं कर सकता। तो अपना रूट ना ग्रेविटेशनल वाटर एब्जॉर्ब कर पाता है, ना कंबाइंड वाटर, ना हाइग्रोस्कोपिक वाटर, कोई भी वाटर एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है। लास्ट में बचता है कैपिलरी वाटर। तो थोड़ा सा वाटर जो अपने सॉइल पार्टिकल्स के बीच बीच में बच जाता है, ये देखो ये वाला पानी, ये वाला पानी, सिर्फ यही पानी अपना रूट एब्जॉर्ब कर पाता है। तो इस वाटर को हम बोलते हैं कैपिलरी वाटर। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको सीईटी नीट बोर्ड तीनों में आता है। Which water is available for root? So only capillary water is available for absorption by the root hair zone. I hope यहां तक सबको क्लियर समझ में आया है। चलो कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं इसके बेसिस पे।
Read the given statement and select the correct option. Water molecules have very weak adhesive and cohesive force. This is wrong. Water molecule के पास strong adhesion होता है. Water can easily rise in the capillaries. This is correct. And it has high surface tension and high cohesive and adhesive force. This is also correct. First statement is wrong, second statement is right. So only second statement is right. The special hygroscopic tissue found in the aerial roots of some epiphytic plants. ऐसा कौन सा टिश्यू है जो आपके एटमॉस्फेयर में से मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है एपिफाइटिक प्लांट्स में? वेलामेन टिश्यू। कौन सा टिश्यू है? Velamen tissue. रूट हेयर कौन से जोन में पाया जाता है? रूट हेयर में वाटर एब्जॉर्ब होता है तो रूट हेयर एब्जॉर्प्शन जोन में पाया जाता है, zone of absorption. Next, cell wall of root hair is composed by. Cell wall की दो लेयर होती है, outer and inner. Outer layer pectin से बनती है, इनर लेयर सेल्यूलोज से बनती है। सो पेक्टिन एंड सेल्यूलोज। जो आपके रूट के आजू बाजू का माइक्रो एनवायरनमेंट होता है, ये अपना रूट है, ये इसका सराउंडिंग है, तो इस सराउंडिंग को हम क्या बोलते हैं? राइजोस्फीयर। वेरी गुड, ठीक है। चलो अब थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक चालू होगा, बट एकदम इजी वर्ड्स में मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी जिससे आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो let's start with absorption of water by roots from the soil, यानी कि आपका वाटर कैसे कौन से स्टेप में एब्जॉर्ब होता है, एकदम सिंपल भाषा में समझाती हूँ, ठीक है। तो रूट में वाटर कैसे एब्जॉर्ब होता है, तीन स्टेप्स आपको याद रखने हैं। पहला स्टेप है इम्बिबिशन, दूसरा स्टेप है डिफ्यूजन और तीसरा स्टेप है ऑस्मोसिस। सबसे पहली चीज, आपको इसमें से कोई भी चीज डीप में नहीं पूछी जाएगी, आपको सिर्फ इसका कॉन्सेप्ट समझना है, ठीक है। तो देखो आपका जो रूट है, अपना ये जो रूट है, दिस इज अवर रूट, ये रूट सॉइल में प्रेजेंट होता है अंडरग्राउंड, ठीक है। तो अभी इस रूट के अंदर आपके वाटर को एब्जॉर्ब होना है, इस रूट के अंदर, पर इस रूट के अंदर अपना वाटर डायरेक्ट एब्जॉर्ब नहीं होगा। ये रूट का जो सेल है, ये सेल से आपका रूट हेयर बाहर आता है और ये रूट हेयर के पास दो लेयर है, एक आउटर लेयर है, एक इनर लेयर है, ठीक है। सो, मतलब एक सेल वॉल है और एक सेल मेम्ब्रेन है। तो ये जो अपना वाटर मॉलिक्यूल है, मतलब आपने जो सॉइल में या आपकी सॉइल में जो भी आपने वाटर मॉलिक्यूल डाला है, तो ये वाटर मॉलिक्यूल पहले आपके सेल वॉल के सरफेस के साथ अटैच हो जाएगा। इस अटैचमेंट को हम बोलते हैं फर्स्ट स्टेप इम्बिबिशन। क्या बोलते हैं इसको हम? इम्बिबिशन। अगर आपको इस टॉपिक को डिटेल में समझना है तो मैंने हर एक टॉपिक का डिटेल वीडियो डाला है, आप उसको 1.5 की स्पीड में समझोगे तो भी आपको समझ जाएगा। यहाँ पे ये One Shot Lecture है तो इसका मैं ओवरव्यू आपको समझा रही हूँ और वो भी अच्छे से, ठीक है। तो ये आपका रूट हेयर है, रूट हेयर के अंदर हम वाटर को डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो पहले वाटर आपके रूट हेयर के साथ अटैच होता है, दिस इज फर्स्ट स्टेप. अब सेकेंड स्टेप क्या होता है, ध्यान से सुनो, आप ही मेरे क्वेश्चन का आंसर दोगे। रूट हेयर के अंदर पानी नहीं है, उसको पानी चाहिए, इसका मतलब रूट के अंदर पानी का प्रेशर कम है पानी की अवेलेबिलिटी कम है और सॉइल में पानी की अवेलेबिलिटी ज्यादा है, तो ऑब्वियसली जहां पानी ज्यादा है वहां से वो कम की तरफ आएगा। मतलब यहाँ पे क्या होने वाला है, डिफ्यूजन होने वाला है। सो डिफ्यूजन में क्या होता है, your solvent molecules या जो भी एटम्स या आयंस होते हैं वो हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाते हैं, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ। तो वाटर बाहर ज्यादा है, अंदर कम है, तो वाटर बाहर से अंदर की तरफ आएगा, जहां ज्यादा है वहां से कम की तरफ। तो ये वाटर इम्बिबिशन करके आपके सेल वॉल के अंदर आ जाता है। जो पानी बाहर था, सेल वॉल उसको बोलता है आजा बेटा आजा, मुझे प्यास लगी है तो मुझे पानी दे दे। तो सेकेंड स्टेप हो गया डिफ्यूजन। अब थर्ड स्टेप होता है ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस में क्या होता है, सेम चीज, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल जो है ये हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव होता है, क्योंकि ध्यान से सुनो, जो फूड मॉलिक्यूल है, जो फूड वगैरह है या जो भी मिनरल्स है, वो मिनरल्स प्लांट के अंदर ज्यादा जमा हो गए हैं पर पानी कम हो गया है, इसीलिए तो अपने को पानी चाहिए। ये मिनरल्स किधर से आए मैम? कुछ मिनरल्स फोटोसिंथेसिस करके बने हैं और कुछ मिनरल्स हमने सॉइल से एब्जॉर्ब किया। पर सॉइल से जब हमने मिनरल एब्जॉर्ब किया उस टाइम पे हमने पानी लिया था, वो पानी ट्रांसपीरेशन की वजह से उड़ गया। तो अब प्लांट को पानी चाहिए। प्लांट के अंदर पानी जब कम हो जाता है तो प्लांट के अंदर एक प्रेशर क्रिएट होता है, उस प्रेशर को बोलते हैं डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट, या इसका दूसरा नाम है सक्शन प्रेशर। सक्शन प्रेशर मतलब क्या होता है, आपके रूट हेयर के अंदर एक अचानक से ताकत आ जाती है कि वो पानी को अंदर की तरफ सक कर सके, इसको बोलते हैं डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट, डीपीडी। दे दो पानी दे दो, कौन मांग रहा है पानी? रूट हेयर। किससे मांग रहा है? सॉइल से। तो पानी जब अंदर आएगा तो पहले वो सेल वॉल से टच होगा, सेल वॉल से जब ये पानी टच होगा उसको बोलते हैं इम्बिबिशन। फिर इम्बिबिशन बोलेगा चल चल तू अंदर चले जा, रूट हेयर को प्यास लगी है, तो डिफ्यूजन होगा, पानी बाहर से अंदर आएगा। अब सेल वॉल के अंदर सेल मेम्ब्रेन है, तो सेल मेम्ब्रेन के अंदर अगर इस पानी को एंट्री लेनी है तो वो कौन सा प्रोसेस दिखाएगा? वो दिखाएगा ऑस्मोसिस प्रोसेस, और फाइनली आपका पानी अंदर आ जाएगा। लेकिन डिफ्यूजन के टाइम पे कौन सा प्रेशर होता है जिसके वजह से पानी ऑस्मोसिस दिखाता है? डिफ्यूजन के टाइम पे हमको देखने को मिलता है डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट, इसको ही बोलते हैं सक्शन प्रेशर। यानी अगर आपका सेल मेम्ब्रेन पानी को अंदर सक नहीं करेगा तो पानी अंदर नहीं आएगा, तो उसके लिए जो प्रेशर होता है उस प्रेशर को बोलते हैं डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट या सक्शन प्रेशर। और ये प्रेशर के वजह से ऑस्मोटिक प्रेशर बनता है। कौन सा प्रेशर बनता है? ऑस्मोटिक प्रेशर, जिसके वजह से पानी सेल वॉल से सेल मेम्ब्रेन में जाता है। तो डिफ्यूजन किया, डिफ्यूजन में क्या होता है, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ आपके मॉलिक्यूल्स ट्रांसफर होते हैं।
इसके वजह से डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट या सक्शन प्रेशर बनता है। ये वर्ड हमको दिया था बी एस मेयर ने, तो ये टर्म, ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है आपके सीईटी के लिए, ठीक है। सक्शन प्रेशर क्या करता है, ये ज्यादा से ज्यादा पानी एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। तो इधर पे देखो, ये आपका प्योर वाटर है जो सॉइल में प्रेजेंट है, और ये आपका रूट वाला स्ट्रक्चर है जिसमें थोड़ा थोड़ा वाटर है और थोड़ा थोड़ा सॉल्ट है। तो पानी हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जा रहा है, और ये कब तक जाते रहेगा, जब तक आपका इस रूट का पेट नहीं भर जाता कि हाश मैंने मन भर के पानी पी लिया, तब तक इसका ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ता ही रहेगा, मतलब इसका डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट बढ़ता ही रहेगा। These both are equal to each other. Diffusion pressure deficit is equal to osmotic pressure. मतलब जब तक अपने रूट का पेट नहीं भर जाता तब तक पानी को हम सक करते रहते हैं। सो, जैसे ही आपका रूट का पेट भर जाएगा तो आप पानी मांगना बंद कर देंगे कि बस हो गया, अभी मेरा पेट फटने वाला है। तो जब पानी प्यास लगती है तब डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट बढ़ता है और ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ता है। ऑस्मोटिक प्रेशर ना बैगन के जैसा है, वो इधर पे भी लुढ़कता है उधर पे भी लुढ़कता है। बैगन देखो कभी सीधा खड़ा नहीं रहता है, इधर उधर किधर भी ढोलकी मारते रहता है। वैसे ही ऑस्मोटिक प्रेशर है, जब पानी चाहिए तभी भी ऑस्मोटिक प्रेशर क्रिएट होता है, और जब पानी के फ्लो को स्टॉप करना है कि बस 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 अभी प्लांट में जगह नहीं है, अब पानी की एंट्री बंद करो, तभी भी ऑस्मोटिक प्रेशर रोल प्ले करता है। तो ऑस्मोटिक प्रेशर पानी की एंट्री को स्टार्ट भी करता है और स्टॉप भी करता है। देखो इधर पे दिया है, थोड़ा सा आगे जा रही हूं मैं, किधर गया, हाँ। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या करता है, ये पानी की एंट्री को अपोजिट डायरेक्शन में भी काम करता है और से, सेम डायरेक्शन में भी काम करता है, मतलब ये वाटर प्रेशर को स्टॉप भी करता है और स्टार्ट भी करता है। तो ध्यान से देखो, जब अपने रूट को पानी चाहिए था तो डिफ्यूजन प्रेशर बढ़ रहा था, ठीक है। जब अपना रूट पचका रहता है, मतलब जब अपने रूट में पानी नहीं होता है, रूट के अंदर जब कम पानी होता है तो रूट के सेल्स एकदम चपटे होते हैं, रूट के सेल्स एकदम चपटे होते हैं। तो ये चपटे सेल्स को हम बोलते हैं फ्लैसिड सेल। क्या बोलते हैं इसको हम, फ्लैसिड सेल। फ्लैसिड मतलब चपटा, ठीक है। पर पानी पीने के बाद, पानी पीने के बाद ये सेल सूख जाता है, तो ये सेल जब स्वेल हो जाता है तो इसको हम बोलते हैं टर्जिड सेल। क्या बोलते हैं इसको हम, टर्जिड सेल। तो जब आपका चप सेल चपटा होता है, जब सेल एकदम चपटा है मतलब उसको प्यास लगी है तो वो पानी मांगेगा। तो जब आपका सेल चपटा रहता है उस टाइम पे आपको पानी चाहिए, डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट हाई रहता है और उस टाइम पे टर्गर प्रेशर लो रहता है। टर्गर प्रेशर मतलब क्या होता है, फूगा हुआ सेल। सेल चपटा है ना तो उसके अंदर पानी नहीं है, पानी नहीं है मतलब वो सेल टर्जिड नहीं है, तो टर्गर प्रेशर इज लो।
Diffusion pressure deficit is high, मतलब दे दो पानी दे दो। लेकिन जैसे ही आपका सेल फूक जाता है, जैसे ही अपना सेल फूक जाता है, वैसे ही अब हम और पानी पीना बंद कर देंगे, नहीं तो अपना सेल फट जाएगा। तो जैसे ही आपका सेल फूक जाता है, डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट लो हो जाता है और टर्गर प्रेशर हाई हो जाता है, क्योंकि अब अपना सेल फूक चुका है। सेल के अंदर पानी कैसे एंट्री लेता है? अपना जो रूट का सेल मेम्ब्रेन होता है उसके पास स्पेशल चैनल प्रोटीन्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं एक्वापोरिन। ये आपको सीईटी में पूछा जाता है। ये अपना बाय मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर है। तो ये जो आपका वाटर मॉलिक्यूल है, ये वाटर मॉलिक्यूल लिपिड के चेन्स के बीच में से नहीं जा सकता, क्योंकि ये लिपिड वाटर के अगेंस्ट काम करती है। They are both not hydrophilic, they are hydrophobic. तो वाटर को अंदर एंट्री लेने के लिए अपने पास कुछ स्पेशल प्रोटीन टनल्स होते हैं। ग्यारहवीं में पढ़ा था फ्लूइड मोजाइक मॉडल। तो वो प्रोटीन टनल्स को बोलते हैं एक्वापोरिन, जिसकी मदद से आपका वाटर मॉलिक्यूल सेल मेम्ब्रेन के अंदर जाता है रूट के। दिस इज योर रूट का सेल मेम्ब्रेन। सेल वॉल के ऊपर पानी आया, अब सेल वॉल के बाद उसको सेल मेम्ब्रेन के अंदर जाना है। तो सेल मेम्ब्रेन के अंदर जाने के लिए ऐसा एक स्पेशल चैनल बना रहता है जिसके अंदर से आपका पानी अंदर एंट्री मारता है, ठीक है, और ऑस्मोसिस करता है। ऑस्मोसिस मतलब क्या होता है? हाई वाटर कॉन्सेंट्रेशन से लो वाटर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ इसका मूवमेंट होगा। तो ऑस्मोसिस मतलब ये बोल रहा है पानी दे दो, दे दो, पानी दे दो, ये पानी मांग रहा है, तो हम इसको पानी दे देते हैं। जैसे इसको पानी मिल जाता है तो इसका डीपीडी लो हो जाता है। अब सेल को पानी मिल गया मतलब सेल का पेट भर गया। जब सेल का पेट भर जाता है, अंदर देखो पूरा पानी पानी आ गया, सेल का पेट भर गया, तो अब अंदर टर्गर प्रेशर क्रिएट होता है। क्या क्रिएट होता है अंदर? टर्गर प्रेशर। जब अंदर से आपका सेल का पूरा पेट भर जाता है, देखो जब आप घर पे मम्मी अच्छा पुलाव या छोले पूरी या कुछ आपका मन का फेवरेट डिश बनाती है, आप पेट भर के खाना खाते हो, इतना पेट भर जाता है कि ऐसा लगता है अभी बस बटन टूटना बाकी है। भंडारे में जब आप खाना खाने जाते हो तो पैंट की बटन भी खोल के खाने लग जाते हो, इतना टेस्टी खाना होता है, क्योंकि ऐसा लगता है अगर बटन नहीं खोला तो फट जाएगा पेट। तो वैसे ही जब सेल पानी पीते जाता है, पीते जाता है, पीते जाता है, तो वो अंदर से इतना फूक जाता है कि उसके फटने की बारी आ जाती है। तो ऐसा ना हो, आपका सेल एक्चुअली में ना फटे, इसीलिए अपोजिट डायरेक्शन से वॉल प्रेशर अप्लाई होता है। अपोजिट डायरेक्शन से क्या अप्लाई होता है? वॉल प्रेशर। तो turgor pressure and wall pressure ये दोनों इक्वल है, बट दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है। टर्गर प्रेशर अंदर से बाहर की तरफ आता है और वॉल प्रेशर बाहर से अंदर की तरफ। मतलब आप पानी पीते जा रहे हो तो अंदर से आपका पेट फूकते जा रहा है, दैट इज टर्गर प्रेशर। पर आपका पेट फट ना जाए इसीलिए बाहर से आपका पेट पानी को दबा के रखता है, दैट इज वॉल प्रेशर। तो इधर से टर्गर प्रेशर आता है, इधर से वॉल प्रेशर आता है। सो, जब आपके सेल का पेट भरा हुआ है तब turgor pressure is equals to wall pressure. लेकिन मतलब जब आपका सेल एकदम टर्जिड रहता है, जब टंच रहता है, टर्जिड मतलब फूगा हुआ सेल, पूरा पानी उसने पी लिया है। बट जब आपका सेल चपटा रहता है तो उस टाइम पे डिफ्यूजन प्रेशर हाई रहता है और उस टाइम पे टर्गर प्रेशर लो रहता है। जब आपका सेल फूगा रहता है उस टाइम पे इसका ऑस्मोटिक प्रेशर इज हाई, जब आपके सेल को प्यास लगती है उस टाइम पे भी ऑस्मोटिक प्रेशर इज हाई। तो ऑस्मोटिक प्रेशर दोनों टाइम पे हेल्प करता है, ठीक है।
अभी देखो ऑस्मोसिस में हमको अलग अलग टाइप का, मतलब जैसे आपका वाटर मूव होता है ना, उसके बेसिस पे तीन टाइप के केमिकल सॉल्यूशंस देखने को मिलता है। आपने केमिस्ट्री में भी पढ़ा है, हाइपोटोनिक, हाइपरटोनिक एंड आइसोटोनिक। ठीक है, हाइपोटोनिक मतलब क्या होता है? लेस सॉल्यूट यानी मोर वाटर। अगर सॉल्यूट कम है मतलब पानी ज्यादा है, मतलब आपके झाड़ ने बारिश में पानी पानी पी लिया और वो झाड़ फूक गया, तो ये बारिश वाला प्लांट है, इसमें पानी ज्यादा हो गया है, सॉल्ट कम है, दिस इज हाइपोटोनिक। आइसोटोनिक में क्या होता है? पानी और सॉल्ट दोनों इक्वल रहता है। और हाइपरटोनिक में क्या होता है? पानी कम रहता है, जैसे समर में, ये समर सीजन का कंडीशन है, ये विंटर का कंडीशन है और ये रेनी सीजन का कंडीशन है। प्लांट के अंदर इसमें ज्यादा पानी है, इसमें कम पानी है और इसमें इक्वल पानी है। तो ये हाइपोटोनिक, आइसोटोनिक और हाइपरटोनिक, ये तीन डेफिनेशंस भी इंपॉर्टेंट है, इसका आपको एमसीक्यू पूछा जा सकता है। हाइपोटोनिक सोल्यूशन मतलब लेस सल्यूट, मतलब वीक सोल्यूशन। सोल्यूशन मतलब क्या होता है? सल्यूट प्लस सॉल्वेंट। अभी इसमें सॉल्वेंट ज्यादा है ना, पानी ज्यादा है और सल्यूट कम है, तो ऐसे सोल्यूशन को वीक सोल्यूशन बोलते हैं, इसमें पानी ज्यादा है। हाइपरटोनिक में क्या होता है? सॉल्ट ज्यादा होता है, it is a strong solution. जब अभी थोड़े बड़े हो जाओगे तो जब पहुआ चढ़ाओगे, अगर चढ़ाया तो, नहीं चढ़ाना चाहिए वैसे तो, सिंपल जाने दो, I will not give you example of alcohol, I will give you example of नींबू पानी। जब आप नींबू पानी पीते हो, समझो अंकल ने, नींबू पानी वाले अंकल ने सिर्फ नींबू नींबू डाल दिया और सिर्फ एक चम्मच पानी डाला, तो आपकी आत्मा एकदम ऐसे जाग जाएगी, एकदम खट्टा खट्टा लगेगा, क्योंकि उसमें नींबू पानी ज्यादा है और नॉर्मल पानी कम है, तो उसमें सल्यूट ज्यादा है, नींबू पानी ज्यादा है, वो आपका हाइपरटोनिक सोल्यूशन है। लेकिन अगर इक्वल नींबू डाला और इक्वल पानी डाला तो थोड़ा खट्टा थोड़ा सादा लगेगा, दैट इज आइसोटोनिक। और अगर मैंने एक ग्लास पानी में सिर्फ एक चम्मच नींबू पानी डाला तो मुझे पानी का टेस्ट ज्यादा आएगा और नींबू का टेस्ट कम आएगा, दैट इज हाइपोटोनिक। तो हाइपोटोनिक मतलब कम नींबू ज्यादा पानी, हाइपरटोनिक मतलब ज्यादा नींबू कम पानी, और आइसोटोनिक मतलब इक्वल नींबू इक्वल पानी। So these are the examples of your osmotic migration of water molecule. और ऑस्मोसिस दो टाइप का होता है, exo osmosis and endo osmosis. Exo osmosis मतलब क्या होता है? Migration of solvent from cell outside, इसकी वजह से अपना सेल चपटा होता है। देखो अगर आपने अपने ग्रेप्स को सॉल्ट वाटर में डाला तो सॉल्ट के पास एक क्या स्पेशल कैपेसिटी होती है डिहाइड्रेट करने की, यानी कि ये किसी भी मॉलिक्यूल के पानी को बाहर एब्जॉर्ब कर लेता है। तो जब आप एकदम मस्त फूगे हुए ग्रेप्स को नमक के पानी में डालते हो तो नमक पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसकी वजह से आपके ग्रेप्स श्रिंक हो जाते हैं, फ्लैसिड हो जाते हैं, तो इसको बोलते हैं एक्सोऑस्मोसिस। और एंडोऑस्मोसिस में क्या होता है, जब आप अपने उसी चपटे हुए किशमिश को पानी में डालोगे नॉर्मल वाटर में, तो आपका वो किशमिश पानी एब्जॉर्ब कर लेगा, यानी कि पानी सेल के अंदर जाएगा, इसको बोलते हैं एंडोऑस्मोसिस। तो ये दो टाइप का ऑस्मोसिस होता है। एंडोऑस्मोसिस के टाइम पे जब आपका सेल पानी एब्जॉर्ब करता है तो धीरे धीरे करके उसका टर्गर प्रेशर बढ़ता है, ठीक है।
जैसे ही आपका सेल पूरा एकदम मस्त फूक जाता है उसका डीपीडी जीरो हो जाता है। तो turgor pressure and wall pressure are equal to each other but it works in opposite direction. मतलब सेल ने पानी पी लिया तो अंदर से टर्गर प्रेशर बाहर की तरफ आएगा और वॉल प्रेशर अंदर की तरफ आएगा, दोनों इक्वल तरीके से प्रेशर लगाते हैं बट अपोजिट डायरेक्शन में। ये सीईटी क्वेश्चन है, ठीक है। तो इधर पे देखो ये वाला ना फॉर्मूला बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। क्या दिया है इस फॉर्मूला में? जब आपके सेल को प्यास लगती है तो वो पानी माँगता है, सो वो बोलता है दे दो पानी दे दो। सो दे दो पानी दे दो मतलब आपके सेल को प्यास लगी है तो ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ेगा। जब आपका सेल पानी माँगता है उस टाइम पे अपना सेल एकदम चपटा है, इट इज वेरी फ्लैसिड, तो टर्गर प्रेशर ऑब्वियसली लो रहेगा, ठीक है। जब आपका सेल का पेट भर जाता है, see turgor pressure is equals to wall pressure, तो हमने इधर पे टीपी की जगह पे डब्ल्यूपी लिख दिया। देखो जब आपका सेल चपटा रहता है तो उस टाइम पे अपना टर्गर प्रेशर जीरो रहता है, क्योंकि आपको बहुत जोर से भूख लगी है, तो पेट फटने की जगह पेट अंदर पूरा गायब हो जाता है, इतना जोर से भूख लगा है, तो उस टाइम पे आपका टर्गर प्रेशर जीरो है, क्योंकि टर्गर प्रेशर मतलब फूगा हुआ प्रेशर। अगर भूख लगी है, when your cell is flaccid, जब आपका पेट चपटा होता है तो पेट अंदर की तरफ जाता है कि बाहर की तरफ आता है? अंदर जाएगा ना, तो turgor pressure is zero and DPT is equals to OP. पर जब आपका पेट भर जाता है, हाँ मेरे को मजा आ गया खा के, तो उस टाइम पे आपका डीपीडी जीरो हो जाता है, क्योंकि आपने इतना खा लिया है कि अब आप और नहीं खा सकते। तो आप बोलते हो दे दो पानी दे दो, नहीं मत दो पानी, हो गया मेरा खा के हो गया। तो now your turgor pressure is equal to OP. तो जब पानी चाहिए रहता है तभी भी ऑस्मोटिक प्रेशर जरूरी है, जब पानी की एंट्री को स्टॉप करना है तभी भी ऑस्मोटिक प्रेशर जरूरी है। सो ये कुछ पॉइंट्स हैं, इसकी मदद से आप रिविजन कर सकते हो, ठीक है। टर्गर प्रेशर टर्जिड सेल में ज्यादा होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर फ्लैसिड सेल में भी ज्यादा होता है, टर्जिड सेल में भी ज्यादा होता है। Wall pressure is opposite in direction to turgor pressure, it is always equal to turgor pressure. Diffusion pressure क्या होता है? आपके सेल को जब पानी चाहिए तो वो डिफ्यूजन प्रेशर दिखाता है कि पानी दे दो, सक्शन प्रेशर, ठीक है। टर्गर प्रेशर क्या करता है, जब आपके सेल का पेट भरा रहता है, सेल के अंदर पानी रहता है, तो सेल का स्ट्रक्चर एकदम मस्त हो जाता है, मतलब हर जगह से सेल फूगा रहता है। तो टर्गर प्रेशर की वजह से अपने सेल के ऑर्गन्स एकदम स्ट्रेच रहते हैं, एकदम प्रॉपर शेप में रहते हैं। ड्यूरिंग ग्रोथ उनकी ग्रोथ अच्छे से होती है, जिसकी वजह से उनका शेप वगैरह सब मेंटेन रहता है, स्टोमाटा को भी पानी मिलते रहता है, तो आपका फोटोसिंथेसिस की एक्टिविटी चालू रहती है। ऑस्मोसिस क्यों जरूरी है? क्योंकि बिना ऑस्मोसिस के आपका पानी एब्जॉर्ब होगा ही नहीं, जिसकी वजह से टर्जिडिटी नहीं होगी, जिसकी वजह से पानी आगे प्लांट तक जाएगा ही नहीं, जाइलम से लीफ तक पहुंचेगा ही नहीं, इसीलिए ऑस्मोसिस इंपॉर्टेंट है। यहां तक सबको समझ में आया है? पानी अंदर जाने के लिए दो टाइप का डिफ्यूजन होता है, सिंपल डिफ्यूजन जिसके लिए आपको कोई चैनल की मदद नहीं लगती है, ये तो सॉल्यूट मॉलिक्यूल्स के लिए होता है।
ठीक है। लेकिन अगर मैं वाटर मॉलिक्यूल की बात करूं तो हमको फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन करना पड़ता है। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में हम स्पेशल प्रोटीन चैनल्स की मदद लेते हैं और ये प्रोटीन चैनल जिस प्रोटीन से बनता है उसको बोलते हैं एक्वापोरिन। ये वर्ड आपको सीईटी में पूछा जाता है। एक्वा मतलब वाटर और पोरिन मतलब होल, यानी इस होल से वाटर अंदर जाएगा, ठीक है। और ये बिना एटीपी के होता है, it is without expenditure of energy, इसीलिए इस प्रोसेस को हम पैसिव प्रोसेस भी बोलते हैं। देखो ये एक्वापोरिन्स की मदद से हो रहा है, ठीक है। सो इस प्रोसेस को फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन या पैसिव प्रोसेस भी बोलते हैं। सबको यहाँ तक समझ में आया है पक्का? चलो आगे बढ़ते हैं वाटर पोटेंशियल की तरफ। ओके, तो अब अपने नेक्स्ट टॉपिक वाटर पोटेंशियल में क्या दिखाया गया है। देखो सबसे पहली बात तो पोटेंशियल इस वर्ड का मतलब क्या होता है? कैपेसिटी। मतलब किसी भी सॉल्यूट मॉलिक्यूल के साथ मिक्स होने की कैपेसिटी को हम वाटर पोटेंशियल बोलते हैं। वाटर पोटेंशियल जब आपके केमिकल, मतलब जब आपका वाटर किसी भी सॉल्यूट मॉलिक्यूल के साथ मिक्स हो जाता है, so the ability of the solute molecule to dissolve in the water is known as chemical potential. अभी इस टॉपिक में से एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन आता है, इसके फैक्टर्स पूछे जाते हैं और वाटर पोटेंशियल की वैल्यू, मतलब ये वाला जो पैराग्राफ है, ये वाला पैराग्राफ आता है और ये वाला पैराग्राफ आता है। तो देखो वाटर पोटेंशियल को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, it is represented by Greek letter psi. इसको फिजिक्स में हम साई बोलते हैं, ठीक है। वाटर पोटेंशियल ऑफ प्रोटोप्लाज्म, ये वाला पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोटोप्लाज्म मतलब साइटोप्लाज्म। देखो साइटोप्लाज्म में दो चीजें होती हैं आपके, एक तो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं और सेल ऑर्गेनल्स किससे बने हैं? Protein, carbohydrate, nucleic acid, lipid, ऐसे अलग अलग टाइप के बायोमोलिक्यूल्स से बने हैं। तो बायोमोलिक्यूल्स भी तो आखिर केमिकल ही है, यस। तो साइटोप्लाज्म के अंदर आपका केमिकल भी प्रेजेंट होता है प्लस आपका लिक्विड भी प्रेजेंट होता है, तो इसको बोलते हैं वाटर पोटेंशियल। बट जब आपका वाटर किसी केमिकल के साथ मिक्स्ड होता है, जब आपका वाटर किसी केमिकल के साथ मिक्स्ड होता है, so water potential of protoplasm is equal but it is opposite in sign to DPD. मतलब आपका वाटर का वैल्यू नेगेटिव रहता है। इसका मतलब क्या है, प्योर वाटर अगर रहेगा, अगर उसमें कोई भी केमिकल मिक्स नहीं है, तो प्योर वाटर की पोटेंशियल वैल्यू हमेशा जीरो होगी। लेकिन जैसे जैसे आप उसमें केमिकल ऐड करते जाओगे, वाटर पोटेंशियल की प्योरिटी कम होते जाएगी, क्योंकि आप उसमें केमिकल ऐड करते जा रहे हो, जिसकी वजह से उसकी वैल्यू नेगेटिव होते जाएगी। So it decreases its negative value, इसीलिए हम बोलते हैं कि वाटर पोटेंशियल की वैल्यू नेगेटिव होते जाती है। और वाटर पोटेंशियल का यूनिट क्या है? बार्स, पास्कल या एटमॉस्फेयर, ये तीनों यूनिट हम यूज करते हैं। So please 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 remember this paragraph. अभी इसमें क्या बोला है, डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट को हम वाटर पोटेंशियल बोलते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर को हम ऑस्मोटिक पोटेंशियल बोलते हैं और टर्गर प्रेशर को हम प्रेशर पोटेंशियल बोलते हैं। इन तीनों की वैल्यू हमेशा क्या होगी, पॉजिटिव होगी, ठीक है।
इस पैराग्राफ में क्या बताया है, अपना जो प्योर वाटर रहता है वो लो सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन से हाई सॉल्यूट कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव होता है। ये देखो, ये आपका प्योर वाटर है और यहाँ पे आपका सॉल्यूट प्रेजेंट है, तो water will move from low solute concentration. ये देखो इधर बिल्कुल भी सॉल्यूट नहीं है, इधर पे हाई सॉल्यूट है। So from low solute concentration to high solute concentration, इसका मतलब क्या, इधर पे पानी का कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, इधर पे पानी कम है, सॉल्यूट ज्यादा है। So from high concentration of water to low concentration of water, अगर वाटर के टर्म्स में बोल रहे हो या low concentration of solute to high, ज्यादा कंफ्यूजन मत करो ना, इधर बिल्कुल भी तुमको सॉल्यूट दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ पानी है और इधर पे सॉल्यूट है। तो ये सॉइल वाला एरिया है और ये आपके रूट का अंदर वाला एरिया है। रूट के अंदर ऑलरेडी बहुत सारे मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं, तो पानी जब रूट के अंदर जाता है तो अपने वाटर की पोटेंशियल वैल्यू नेगेटिव होते जाती है। और पानी अंदर कैसे जाता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी सेल मेम्ब्रेन की मदद से। तो ये जो बीच का मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन को हम बोलते हैं प्लाज्मोडेस्माटा। क्या बोलते हैं इस मेम्ब्रेन को हम? प्लाज्मोडेस्माटा। तो प्लाज्मोडेस्माटा की मदद से अपना वाटर एक सेल से दूसरे सेल में ट्रांसफर होता है। वाटर पोटेंशियल की वैल्यू कौन से फैक्टर्स की वजह से अफेक्ट होती है? कैपिलरी वाटर प्रेजेंट होना चाहिए तो ही प्लांट में वाटर एब्जॉर्ब होगा, क्योंकि ग्रेविटेशनल वाटर तो नीचे चला जाता है, हाइग्रोस्कोपिक वाटर सॉइल के साथ एब्जॉर्ब हो जाता है, कंबाइंड वाटर केमिकल के साथ एब्जॉर्ब हो जाता है। तो कैपिलरी वाटर प्रेजेंट रहेगा तो ही रूट में एब्जॉर्प्शन होगा। आपके वाटर एब्जॉर्प्शन के लिए सूटेबल टेम्परेचर होना चाहिए। अगर आपके सॉइल वाटर में ज्यादा सॉल्यूट है तो फिर आपका अब्जॉर्प्शन रेट कम हो जाएगा, क्योंकि वाटर सॉल्यूट के साथ बाइंड करके कंबाइंड वाटर बन जाएगा। आपके सॉइल में अगर ऑक्सीजन कम है तो उसके वजह से भी वाटर की पोटेंशियल कम हो जाती है। और अगर प्लांट ज्यादा ट्रांसपीरेशन कर रहा है तो उसके वजह से आपका जो वाटर एब्जॉर्प्शन का जो रेट है वो भी चेंज हो सकता है। मतलब प्लांट का जो लीफ है, लीफ में से अगर ज्यादा पानी इवेपोरेट हो गया तो रूट के ऊपर भी प्रेशर पड़ सकता है। और इरिगेटेड सॉइल अगर है, मतलब उसके पास नेचुरल वाटर का सोर्स नहीं है, वो किसी और वाटर सोर्स पे डिपेंड कर रही है, तो फिर यहाँ पे भी वाटर पोटेंशियल अफेक्ट हो सकता है। तो this was about water potential. इसमें से ये पैराग्राफ और ये पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट कम प्लाज्मोलिसिस। प्लाज्मोलिसिस मतलब क्या होता है? लिसिस मतलब ब्रेकडाउन। लिसिस मतलब क्या होता है? ब्रेकडाउन। तो जब आपका एक्सोस्मोसिस होता है, मतलब जब सेल में से पानी बाहर आता है, when it is placed in high salt concentration, hypertonic मतलब इसमें सॉल्ट ज्यादा है, तो ऐसे प्रोसेस को बोलते हैं प्लाज्मोलिसिस। मतलब इधर पे देखो, हमने इधर पे अंगूर को नमक के पानी में डाला तो अंगूर का पूरा पानी बाहर आ गया, तो ये हो गया एक्सोस्मोसिस। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं प्लाज्मोलिसिस। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? प्लाज्मोलिसिस। जब आपका पानी बाहर आ जाता है, दिस इज प्लाज्मोलिसिस, ठीक है। ड्यूरिंग प्लाज्मोलिसिस क्या होता है, आपके सेल का साइटोप्लाज्म श्रिंक हो जाता है, जिसके वजह से आपका सेल वॉल अंदर की तरफ चला जाता है। देखो सेल वॉल अंदर की तरफ श्रिंक हो रहा है, ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है सीईटी के लिए। तो सेल आपका चपटा हो जाएगा, क्योंकि मतलब आपके समझो आपने उल्टी कर दी तो आपका पेट खाली हो गया, मेरा एग्जाम्पल बहुत गंदा है बट रिलेट कर पाओगे। उल्टी करने के बाद पेट एकदम खाली हो जाता है तो पेट ऐसे अंदर चला जाता है, इसको बोलते हैं रेसीड करना, अंदर चला जाना, जिसकी वजह से सेल और सेल वॉल के बीच में गैप हो जाता है। ये देखो, ये साइटोप्लाज्म है, ये सेल वॉल है, तो इसके बीच में ये खाली गैप जमा हो जाता है। तो इस गैप में फिर से हम पानी भर सकते हैं, इस गैप में हम क्या कर सकते हैं, फिर से पानी भर सकते हैं। जब आपका सेल चपटा हो जाता है तो उसमें हम फिर से पानी भर सकते हैं। पानी भरने के बाद अपना वो सेल फिर से हेल्दी हो जाता है, हैप्पी हो जाता है, टर्जिड हो जाता है। So in plasmolysed cell turgor pressure तो रहेगा ही नहीं ना, क्योंकि सेल चपटा हो गया है, तो टर्गर प्रेशर इज जीरो। इस सेल का डीपीडी हाई हो जाता है। फिर जब आप इसको मोर वाटर वाले सोल्यूशन में डालते हो जिसमें पानी ज्यादा है, तो ये सेल फिर से टर्जिड हो जाता है। इस प्रोसेस को बोलते हैं डीप्लाज्मोलिसिस। पहले हमने प्लाज्मोलिसिस किया, फिर हमने इसको पानी दिया, ये हो गया एंडोऑस्मोसिस। क्या हो गया इधर पे, एंडोऑस्मोसिस, और इसके वजह से आपका सेल फिर से टर्जिड हो जाता है, तो इसको बोलते हैं डीप्लाज्मोलिसिस। यानी कि आपका सेल जो श्रिंक हो गया था वो फिर से हैप्पी हो गया। तो जैसे ही आपका सेल टर्जिड हो जाता है, turgor pressure is equals to osmotic pressure, और फिर इधर पे डिफ्यूजन प्रेशर जीरो, क्योंकि सेल का पेट भर गया। जब आपके सेल का पेट खाली था तो उसका टर्गर प्रेशर कम था और डीपीडी हाई था, पर जैसे ही सेल ने पानी पिया तो उसके वजह से उसका टर्गर प्रेशर बढ़ गया, मतलब सेल का पेट भर गया और डीपीडी लो हो गया। हमेशा याद रखो ये दोनों वैल्यू हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में रहेगी। जब सेल को प्यास लगती है तो उसका टर्गर प्रेशर कम रहता है, जब सेल का पेट भर जाता है तो टर्गर प्रेशर बढ़ जाता है, डिफ्यूजन प्रेशर कम हो जाता है, क्योंकि डीपीडी मतलब दे दो पानी दे दो। सब लोग कमेंट करो, डीपीडी मतलब दे दो पानी दे दो, तो आपको याद रहेगा कि हाँ मैंने कमेंट किया था डीपीडी वर्ड, ठीक है। चलो कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं, क्योंकि जैसे कि मैं आपको बोल रही हूँ कब से, ये जो वन शॉट वीडियोस हैं ये आपके एमएचटी सीईटी और बोर्ड दोनों के लिए यूजफुल है। जब आपका वाटर वाटर सॉइल के एकदम अंदर चला जाता है, परकोलेट्स यानी कि एंटर करना, जब आपका वाटर सॉइल के एकदम ग्रेविटी की वजह से नीचे चला जाता है तो ऐसे टाइप के वाटर को हम क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल वाटर। क्वेश्चन में ही आपको हिंट दिया हुआ है। सॉइल पार्टिकल्स के साथ जब आपका वाटर चिपक जाता है तो ऐसे टाइप के वाटर को क्या बोलते हैं, hygroscopic water. Water available for absorption in soil is, कौन सा टाइप का वाटर अवेलेबल है? ये तो सॉइल के साथ चिपक गया, ये अंदर चला गया, ये केमिकल के साथ मिक्स हो गया, बचा capillary water. Various physical process involve in absorption of water are, तो पहले इम्बिबिशन होता है, फिर डिफ्यूजन होता है, फिर ऑस्मोसिस होता है। तो तीनों प्रोसेसेस इंपॉर्टेंट है, all of these. Which of the following is hydrophilic? Hydrophilic मतलब वाटर लविंग।
कौन सा सब्सटेंस वाटर लविंग है? Cellulose is water loving, pectin is also made up of sugar plus protein, so this is also water loving. Lipid is made up of fatty acids, it is not water loving. यह आपका ऑयली स्ट्रक्चर है, ऑयल और वाटर कभी साथ में नहीं रहता, so only A and B. Done. Next topic में आते हैं, that is path of water across the root. तो जैसे कि मैं आपको बार बार बता रही हूँ, वाटर एब्जॉर्प्शन का पाथवे क्या है? पहले वाटर रूट के ऊपर इम्बाइब होता है, मतलब इस रूट हेयर के ऊपर पहले आपका वाटर ऐसे आके अटैच होगा, फिर ये इसके अंदर डिफ्यूज होगा और फिर ऑस्मोसिस की वजह से ये आगे आगे पास करेगा। तो हमारा जो वाटर है, ये वाटर का पाथवे क्या है, मतलब ये वाटर आगे आगे कैसे जाता है? तो हमारा जो वाटर मॉलिक्यूल है ये सबसे पहले आपके रूट हेयर के साथ आके अटैच होता है। अब देखो रूट हेयर के पास जब वाटर आता है तो ये जो आपके कॉर्टिकल सेल्स है, ये कॉर्टिकल सेल्स भी प्यासे हैं, जन्मों के प्यासे हैं, इनका डीपीडी बहुत ज्यादा हाई रहता है। तो जैसे ही रूट हेयर के पास पानी आया तो ये वाला सेल रूट हेयर से पानी माँगता है, इसकी प्यास बुझ जाती है तो अब ये वाला सेल इससे पानी मांगेगा, फिर ये वाला सेल इससे पानी मांगेगा, फिर ये वाला सेल इससे पानी मांगेगा। तो ऐसे करते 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 आपका जो कॉर्टिकल सेल है वो रूट हेयर से वाटर सक कर लेता है और आपके कॉर्टिकल सेल्स टर्जिड हो जाते हैं, जिसके वजह से रूट हेयर का पानी फिर से कम हो जाता है, जिसके वजह से आपका इधर पे रूट प्रेशर क्रिएट हो जाता है। सो, आपका रूट हेयर पानी एब्जॉर्ब करता है, आगे पास करता है, पानी एब्जॉर्ब करता है, आगे पास करता है, जिसके वजह से रूट हेयर को हमेशा प्यास लगी रहती है, क्योंकि इसके पास पानी रहता ही नहीं है। जैसे ही इसने पानी लिया वो पानी आगे चला जाता है, जैसे ये पानी लेता है पानी आगे चला जाता है। तो इसके वजह से अपने रूट पे, अपने रूट के लिविंग सेल्स में जो प्रेशर क्रिएट होता है उस हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर को हम बोलते हैं रूट प्रेशर। और कभी-कभी ये रूट प्रेशर जनरेट करने के लिए हमको एटीपी की जरूरत पड़ती है। तो जब एटीपी की जरूरत पड़ती है तब बोलेंगे एक्टिव प्रोसेस, जब बिना एटीपी के ये प्रोसेस होता है तो उसको हम बोलते हैं पैसिव प्रोसेस। तो देखो इधर क्या बताया गया है, वाटर का पाथवे दो टाइप का होता है, एक अपोप्लास्ट और एक सिम्प्लास्ट। अपोप्लास्ट पाथवे मतलब क्या होता है, आपका पानी सेल वॉल यानी आउटर रीजन से जा रहा है, नॉन लिविंग पार्ट से, क्योंकि सेल वॉल डेड सेल से बनती है, ठीक है। और सिम्प्लास्ट पाथवे मतलब क्या होता है, आपका वाटर डायरेक्ट एपिडर्मिस, फिर कॉर्टेक्स, फिर एंडोडर्मिस से होते हुए डायरेक्ट आपके जाइलम वेसल तक आ गया। तो अगर आपका पानी बाहर से जाते जाते फिर अंदर से जाता है, मतलब जब आपका पानी आउटर लेयर से जाता है तो उस पाथवे को अपोप्लास्ट पाथवे बोलते हैं। और जब अपना पानी अंदर से डायरेक्ट सेल टू सेल जाता है, यहाँ पे सिर्फ लिविंग सेल्स के बीच में ट्रांसपोर्ट हो रहा है, एक सेल से दूसरा सेल, दूसरे सेल से तीसरा सेल, तो ऐसे पाथवे को सिम्प्लास्ट पाथवे बोलते हैं। बस इसका नाम पता होना चाहिए। तो अपोप्लास्ट पाथवे मतलब क्या होता है, जब अपना पानी रूट के थ्रू सेल वॉल में जाता है, फिर सेल वॉल से आगे जाते जाते इसका बीच में एक कैस्पेरियन स्ट्रिप की वजह से ये ब्लॉक हो जाता है। कैस्पेरियन स्ट्रिप मतलब क्या होती है, ये एक टाइप की शुगर लेयर है जो बहुत ही ज्यादा मोटी होती है, जिसके वजह से आपका पानी इधर से आगे जा ही नहीं सकता, इधर पे आके अपना वाटर ब्लॉक हो जाता है। तो ये वाटर को अपना रास्ता बदलना पड़ता है। ये ऐसा ना हो, इसका एक शॉर्टकट बनाया गया, यहाँ से एक सेकेंडरी रूट निकाली गई। क्या किया गया, यहाँ से एक सेकेंडरी रूट निकाली गई और ये सेकेंडरी रूट पानी इधर से लेके इधर से आगे ट्रांसपोर्ट करेगी। मतलब अपने पानी को अंदर जाना ही नहीं पड़ेगा, पानी अंदर ही अंदर आपके सेल वॉल से होते हुए कैस्पेरियन स्ट्रिप के बाजू से होते हुए डायरेक्ट टाइप के जाइलम वेसल तक पहुंच जाता है। तो इस बॉक्स में आपको सेकेंडरी रूट के स्ट्रक्चर के बारे में बताया गया है, जहां पे आपका पानी डायरेक्ट जाइलम और फ्लोएम तक पहुंच सकता है। फिर से बोलती हूँ, अपोप्लास्ट पाथवे में क्या होता है, आपका पानी आउटर लेयर से जाता है, सिम्प्लास्ट में अपना पानी सेल टू सेल ट्रांसपोर्ट होता है। So when water passes from one living cell to other living cell, it is called symplast pathway. और ये बीच में जो सेल मेम्ब्रेन है इसको बोलते हैं प्लाज्मोडेस्माटा, या इसको ट्रांस मेम्ब्रेन पाथवे भी बोलते हैं। तो ये आपका एमसीक्यू क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अपोप्लास्ट पाथवे और सिम्प्लास्ट पाथवे को आपको सिंपल इधर डिस्टिंग्विश दिया है, इसको रीड कर सकते हो। ये नोट्स आपको अपने ऐप पे मिल जाएगी, ठीक है। इस चैप्टर की जो भी नोट्स हैं ये नोट्स आपको अपने ऐप में मिल जाएगी। तो प्ले स्टोर पे जाके अपना Gyanlab ट्यूटोरियल वाला ऐप डाउनलोड करो, लॉग इन करो, लेफ्ट हैंड साइड में आपको तीन लाइंस दिखाई देंगी, उधर पे क्लिक करो, फ्री मटेरियल सेक्शन में आपको इस चैप्टर का नोट्स मिल जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, mechanism of absorption of water. तो दो टाइप का मैकेनिज्म होता है, passive absorption and active absorption. Passive absorption में क्या होता है, आपका जो वाटर एब्जॉर्ब होता है वो रूट के थ्रू होता है, मतलब सिर्फ रूट अकेले उस वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करती है, रूट सिर्फ एक जरिया है जहां से पानी अंदर जाता है। रूट नहीं होगी तो एंडोडर्मिस के थ्रू पानी जाएगा, कॉर्टेक्स के थ्रू पानी जाएगा, तो रूट सिर्फ एक रास्ता है, ठीक है। पैसिव एब्जॉर्प्शन आपको क्या देखने को मिलता है, जब हम बिना एटीपी के वाटर को ट्रांसपोर्ट करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं पैसिव एब्जॉर्प्शन। और 98% ये आपका सीईटी क्वेश्चन है, 98% of water absorbed in plants occur passively, मतलब बिना एटीपी के 98% वाटर अपने प्लांट्स में एब्जॉर्ब होता है। पर कभी-कभी जब समर सीजन वगैरह आ जाता है, जब फटाफट वाटर एब्जॉर्ब करना पड़ता है, तो उस टाइम पे काफी ज्यादा वाटर पोटेंशियल नेगेटिव हो जाता है, तो ऐसे टाइम पे अपने को एटीपी की जरूरत पड़ सकती है। बट पैसिव एब्जॉर्प्शन में कभी भी एटीपी की जरूरत नहीं पड़ती है, इसीलिए यहाँ पे रेट ऑफ रेस्पिरेशन के ऊपर कुछ फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि प्लांट्स में ज्यादा करके वाटर पैसिवली एब्जॉर्ब होते हैं। बट कभी इमरजेंसी के टाइम पे अगर पैसिव एब्जॉर्प्शन नहीं हुआ, एक्टिव एब्जॉर्प्शन करना पड़ा, देखो पैसिव एब्जॉर्प्शन में डायरेक्ट वाटर ट्रांसपोर्ट होता है प्रोटीन चैनल्स की मदद से, एक्वापोरिन्स की मदद से, लेकिन अगर कभी एटीपी की जरूरत पड़ी तो उसको बोलते हैं एक्टिव एब्जॉर्प्शन। यहाँ पे वाटर एब्जॉर्ब तो होता है, लेकिन यहाँ पे एटीपी हम यूज करते हैं। और ये एटीपी किधर से आता है? जब अपना सेल रेस्पिरेशन करता है, यानी कि ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करता है, यानी कि ज्यादा करके नाइट टाइम में, ठीक है। अभी एक्टिव एब्जॉर्प्शन भी दो टाइप का होता है, ऑस्मोटिक और नॉन ऑस्मोटिक। ऑस्मोटिक एब्जॉर्प्शन जो है ये ज्यादा करके इनडायरेक्ट एनर्जी लेता है। ये हमको कॉन्सेप्ट दिया था एटकिंस और प्रीस्टली ने 1922 में। यह सीईटी क्वेश्चन है। इसमें आपका वाटर सॉइल से ही एब्जॉर्ब होगा। ये देखो रूट हेयर है, यहाँ पे आपका एपिडर्मिस वाला सेल, फिर ये कॉर्टेक्स रीजन में गया, कॉर्टेक्स से एंडोडर्मिस में गया, एंडोडर्मिस से आगे ये पेरिसाइकल से होते हुए जाइलम में गया। तो इधर पे कभी कभी क्या होता है, ऑस्मोटिक कंडीशन क्रिएट करने के लिए रात के टाइम पे हमको एटीपी यूज करना पड़ता है, बट ये एटीपी डायरेक्टली यूज नहीं होता है, इनडायरेक्टली यूज होता है। इसमें हम डीपीडी बढ़ाते हैं, मतलब डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट बढ़ाते हैं अपने एपिडर्मिस के सेल में, जिसकी वजह से आपके जो रूट के लिविंग सेल्स है, ये लिविंग सेल्स एकदम से एक्टिव हो जाते हैं। फिर ये आपके प्लांट के अंदर जो स्टोर फूड होता है, रूट में जो स्टार्च होता है, वो स्टार्च को ब्रेक डाउन करने लग जाते हैं। और फिर जब वो स्टार्च ब्रेक डाउन होता है तो उसमें से जो एटीपी निकलती है वो एटीपी ये यूज करते हैं। तो that is indirect use of ATP. Non osmotic absorption ये किसने दिया था? क्रेमर एंड थिमेन ने। इन्होंने क्या बोला कि वाटर आपके सॉइल से डायरेक्ट एब्जॉर्ब होता है अगेंस्ट कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट, और ये प्रोसेस करने में हम डायरेक्टली एनर्जी यूज करते हैं, मतलब इधर पे घुमा फिरा के कुछ नहीं होता है, डायरेक्ट एटीपी यूज होती है। यहाँ पे इनडायरेक्ट तरीके से एटीपी यूज होती है, इधर डायरेक्ट एटीपी यूज होती है। तो इधर पे आपका रेट ऑफ रेस्पिरेशन भी स्लो हो जाता है, क्योंकि आप प्लांट का अगर स्टोर्ड शुगर ब्रेक डाउन करते जाओगे करते जाओगे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि प्लांट की शुगर खत्म हो जाएगी। तो यहाँ पे मेटाबॉलिक इनहिबिटर्स या जो मेटल्स होते हैं, कुछ ऐसे मिनरल्स होते हैं, ये मिनरल्स आपका वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी स्लो कर देते हैं। इसके वजह से अपने को एटीपी यूज करना पड़ता है, क्योंकि प्लांट को हम सूखा नहीं रख सकते, उसको पानी की जरूरत है, तो उसको कैसे भी करके पानी देना पड़ेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट टॉपिक मतलब एमसीक्यू देखते हैं। अपने प्लांट सेल का सेल वॉल कैसा होता है? Cell wall is freely permeable, cell membrane is selectively permeable या semi permeable. Diffusion pressure of pure water is always zero. Pure water की कोई भी वैल्यू हमेशा जीरो होती है, ठीक है। हाइपोटोनिक, हाइपो मतलब लेस सॉल्ट, मतलब मोर सॉल्वेंट, तो स्ट्रॉन्ग सॉल्वेंट या वीक सॉल्यूशन, लेस सॉल्ट मतलब वीक सॉल्यूशन, तो both A and C. Yes. Next, dash is the migration of solvent from cell to outside. Cell के अंदर का पानी बाहर आ गया, इसको क्या बोलते हैं? अंदर का पानी बाहर आ गया, एक्सोस्मोसिस, बराबर।
टर्जिड सेल, आपका सेल एकदम फूगा हुआ है, मतलब उसका डीपीडी जीरो रहेगा, उसको पानी नहीं चाहिए क्योंकि सेल फूक गया है। Turgor pressure equals to wall pressure, अंदर से टर्गर प्रेशर आ रहा है, बाहर से वॉल प्रेशर आ रहा है। जितना पानी पीना था उतना पानी पी लिया, अभी उससे ज्यादा पानी अंदर नहीं जा सकता। तो all the options are correct. Next आता है ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर। अभी ये भी बहुत सिंपल टॉपिक है, इसमें सिर्फ आपको ग्यारहवीं का जाइलम वेसल और फ्लोएम वेसल के बारे में पता होना चाहिए। इसमें जाइलम वेसल और ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड में फ्लोएम वेसल के बारे में, चलो इसके बारे में भी समझते हैं। तो सबसे पहले आपको ये याद होना चाहिए कि प्लांट में वाटर ट्रांसपोर्ट करने के लिए कौन सा टिश्यू रिस्पॉन्सिबल होता है और फूड ट्रांसपोर्ट करने के लिए कौन सा टिश्यू रिस्पॉन्सिबल होता है। जब हम ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर की बात करते हैं तो इसके लिए जो टिश्यू रिस्पॉन्सिबल है वो है जाइलम, और फूड के लिए जो टिश्यू रिस्पॉन्सिबल है वो है फ्लोएम। फ्लोएम की स्पेलिंग का प्रोनाउंसिएशन फ से सुनाई देता है और फूड की स्पेलिंग का प्रोनाउंसिएशन भी फ से सुनाई देता है, इसीलिए आप इसको इस तरीके से याद रख सकते हो कि phloem transports food and xylem transports water. तो यहाँ पे देखो, transport of water with minerals, जब आपका पानी मिनरल्स के साथ डिसॉल्व होके रूट से स्टेम और स्टेम से लीफ के पास पहुंचता है तो उस डिसॉल्व्ड वाटर को हम बोलते हैं असेंट ऑफ सैप। सैप मतलब वाटर और असेंट मतलब ट्रांसलोकेशन यानी कि ट्रांसफर, ठीक है। अभी जैसे कि मैंने बोला वाटर को ट्रांसपोर्ट करने के लिए अपने को जाइलम टिश्यू की हेल्प चाहिए, तो जाइलम टिश्यू अलग अलग स्ट्रक्चर से बनता है। Xylem is made up of xylem vessels, ये देखो xylem is made up of vessels, ये बीच बीच में जो खाली कैविटी है जाइलम फाइबर्स एंड ट्रैकेट्स। तो आपका जो पानी है वो पानी आपके वेसल्स के थ्रू जाता है, आपके फाइबर्स के थ्रू नहीं जाता है। बहुत सारे साइंटिस्ट लोगों को ये कंफ्यूजन था कि पानी फाइबर्स के थ्रू जाता है, जबकि आपका जो वाटर है वो वेसल्स के थ्रू जाता है, ठीक है। तो जब हम वाटर ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं तो अलग अलग साइंटिस्ट ने अपनी अपनी थियोरी दी है। ऑब्वियसली बिना थियोरी के तो कंप्लीट हो ही नहीं सकता है साइंस। तो जो पहली थियोरी है, देखो ये पानी आपके जाइलम के थ्रू ट्रांसपोर्ट करता है, ये कैसे पता चला? ये पता चला हमको रिंगिंग एक्सपेरिमेंट की मदद से। रिंगिंग एक्सपेरिमेंट क्या था इसमें, ये एक्सपेरिमेंट फ्लोएम के लिए भी यूज किया गया था और जाइलम के लिए भी यूज किया गया था। तो जाइलम के लिए ये कैसे एक्सपेरिमेंट यूज किया गया था, आपका जाइलम टिश्यू है, जाइलम टिश्यू का हमने एक छोटा सा रिंग वाला पार्ट कट कर दिया, तो क्या देखने को मिल रहा है हमको कि नीचे से जो पानी ऊपर जा रहा है वो पानी इधर ही जमा हो जा रहा है और नीचे आपको ऐसे स्वेलिंग देखने मिल रही है। मतलब ये मेरा स्टेम है, इसमें से मैंने इतना रिंग वाला पार्ट कट कर दिया, तो अब मुझे जो भी पानी इधर से जा रहा है उसकी वजह से ये पानी इधर से नीचे लिक्विड जो है लीकेज हो रहा है, या यहीं पे ये पानी ऐसे स्टोर हो गया जिसकी वजह से ये टिश्यू स्वेल हो गया है और ऊपर के टिश्यू ड्राई होने लगा क्योंकि ऊपर के टिश्यू में पानी नहीं पहुंच रहा है क्योंकि हमने जाइलम वेसल कट कर दिया था।
इस स्टेम में से हमने सिर्फ जाइलम वेसल कट किया है, हमने फ्लोएम वेसल को कट नहीं किया है। तो जाइलम वेसल को कट कर दिया तो पानी नीचे ही जमा होने लगा क्योंकि ऊपर पानी जा ही नहीं पा रहा था। तो ये रिंगिंग एक्सपेरिमेंट है। बट इसके अलावा भी बहुत सारी थियोरीज दी गई थी, जैसे रूट प्रेशर थियोरी, इसको हम वाइटल थियोरी भी बोलते हैं। रूट प्रेशर थियोरी क्या होता है, आपके रूट के जो लिविंग सेल्स है, जैसे कि अपने कॉर्टिकल सेल्स, एपिडर्मिस के सेल्स, एंडोडर्मिस के सेल्स, ये सेल्स रूट के ऊपर प्रेशर डालते हैं ज्यादा वाटर एब्जॉर्ब करने के लिए, जिसके वजह से रूट के अंदर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर क्रिएट होता है। रूट प्रेशर ये वर्ड हमको दिया था एस हेल्स ने, और कैपिलरिटी थ्योरी हमको दी थी जे प्रिस्टली ने, ठीक है। इस थियोरी के अकॉर्डिंग आपका, सॉरी कैपिलरिटी नहीं, रूट प्रेशर थियोरी, तो इस थियोरी के अकॉर्डिंग हमारा जो वाटर है वो वाटर अपने जाइलम वेसल के थ्रू अंदर जाता है। ये कैसे पता चला, हमने इधर पे अपने स्टेम को थोड़ा सा कट कर दिया और उसके बीच में हमने एक यू ट्यूब लगा दिया, ठीक है। जब हमने यू ट्यूब लगाया तो ये जो दूसरा वाला ट्यूब है इसमें हमने मर्क्यूरी का लेवल रखा था। इसका स्टार्टिंग का मर्क्यूरी लेवल इतना था, लेकिन जैसे जैसे पानी ऐड होते गया मर्क्यूरी का लेवल राइज होते गया। तो इसका मतलब आपके रूट में प्रेशर क्रिएट हो रहा है, जिसके वजह से आपका वाटर ऊपर ऊपर अपना लेवल राइज कर रहा है। तो इसके कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स क्या थे कि रूट प्रेशर के वजह से पानी ग्रेविटी के अगेंस्ट ऊपर तक जा पाता है, पर ये कितना ऊपर जा पाता है, ओनली 10 टू 20 मीटर्स। इसका रूट प्रेशर, प्रेशर बोला मतलब बैरोमीटर, मतलब बार्स में काउंट होता है, तो इसका प्रेशर कितना होता है, plus one two plus two bars, जो इनफ है 10-20 मीटर तक पानी ऊपर पहुंचाने के लिए। पर इसके लिए कांस्टेंट टेम्परेचर, ऑक्सीजन, मॉइस्चर, ये सारी कंडीशंस मैटर करती है। तो इसके ड्रॉबैक्स क्या थे, ऑब्जेक्टिव मतलब लिमिटेशन, कि रूट प्रेशर थियोरी ज्यादा एक्सेप्ट क्यों नहीं हुई, क्योंकि ये सिर्फ 20 मीटर के प्लांट तक ही एप्लीकेबल है, ये ज्यादा टॉल प्लांट्स तक नहीं पहुंचा पाता था पानी, मतलब it was zero in tall gymnosperm plant. इसमें ट्रांसपीरेशन जिसमें होता है प्लांट में, मतलब जो प्लांट का लीफ ज्यादा वाटर इवेपोरेट करता है उसमें रूट प्रेशर की जरूरत ही नहीं पड़ती, उसमें नॉर्मली प्लांट एब्जॉर्ब होता है डिफ्यूजन प्रेशर और ऑस्मोटिक प्रेशर के वजह से। इसमें जाइलम का सैप नॉर्मल कंडीशन में भी प्रेशर के अंदर दिखा रहा था, मतलब it shows negative hydrostatic pressure जब आपका जाइलम नॉर्मल कंडीशन में है। तो रूट प्रेशर की थियोरी ज्यादा एक्सेप्टेबल नहीं हुई। Root pressure is not the only mechanism which helps in transportation of water. तो फिर हमको दूसरे साइंटिस्ट आए, दूसरे साइंटिस्ट ने दूसरी थियोरी दी, कैपिलरी थियोरी, जिसको हम फिजिकल फोर्स थियोरी बोलते हैं। इसको एक्सप्लेन किया बोहेम ने इन 1863। अभी इधर पे क्या किया गया, हमने इधर पे एक छोटा सा ऑयल लैंप लिया, उस ऑयल लैंप में हमने एक स्ट्रॉ डाला, ठीक है। जैसे ही हमने उसमें स्ट्रॉ डाला, ये कैपिलरी वाला एक्सपेरिमेंट आप सबने फिजिक्स और केमिस्ट्री में किया होगा, केमिस्ट्री में तो सबने किया होगा। पतला पतला ग्लास का ट्यूब रहता है, एकदम पतला, रिफिल जितना, उसको आप ऊपर से कवर करते हो, और उसको आप अपने लिक्विड में डालते हो तो आपको क्या दिखाई देता है कि थोड़ा सा लिक्विड का लेवल राइज हो गया। तो इस महान इंसान ने बोला, इन्होंने बोला कि ऐसे ही अपने नेचर में भी होता है। आपका जो प्लांट है, ये प्लांट के अंदर जो जाइलम है, ये जाइलम ग्राउंड के जब वाटर के कांटेक्ट में आता है तो अपने आप पानी ऊपर जाता है। पर इसके भी बहुत सारे पैरामीटर्स थे, बहुत सारे लिमिटेशंस थे, जिसके वजह से ये थियोरी भी ज्यादा एक्सेप्ट नहीं हुई। क्योंकि पहला लिमिटेशन क्या था इसका कि आपका जाइलम कंटिन्यूअस होना चाहिए, बट जाइलम के बीच बीच में यहाँ पे सीव सेल्स आ जाते हैं जिसके वजह से ये कंटिन्यूअस नहीं है, ठीक है। It is not continuous, it is not completely hollow. आपका जो जाइलम का वेसल है ये डायरेक्ट ग्राउंड से टच होना चाहिए, बट ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना, क्योंकि जाइलम एकदम लास्ट में आता है, उसके पहले आपका पेरीसाइकल है, उसके पहले एंडोडर्मिस है, उसके पहले कॉर्टेक्स के सेल है, उसके पहले आपका एपिडर्मिस है, उसके पहले रूट हेयर है। तो जाइलम तो एकदम लास्ट में आता है, तो जाइलम डायरेक्ट आपके सॉइल के कांटेक्ट में नहीं आता है, तो पानी एब्जॉर्ब नहीं हो सकता। फिर नेक्स्ट क्या था कि जितना पतला कैपिलरी ट्यूब रहेगा उतना ज्यादा पानी ऊपर तक जाएगा, बराबर है। पर जो मोटे मोटे प्लांट्स रहते हैं उनका क्या, उनमें तो ये थियोरी रिजेक्ट हो जाएगी। तो इसका भी कंक्लूजन क्या निकाला गया, capillary theory is not the sole mechanism to explain transport of water. तो फिर अपने को तीसरी थियोरी दी गई, एंड मतलब कैपिलरिटी थियोरी के अंदर ही ट्रांसपिरेशन पुल भी एक्सप्लेन कर दिया। ट्रांसपिरेशन पुल क्या होता है, जब धूप होती है तो धूप की वजह से आपके लीव्स में से वाटर इवेपोरेट होता है। जितना ज्यादा वाटर ऊपर से इवेपोरेट होगा उतना ज्यादा प्रेशर स्टेम पे पड़ेगा, मतलब जाइलम पे पड़ेगा, और जाइलम वही प्रेशर आपके रूट हेयर में देगा। ये आपका नॉर्मल ट्रांसपिरेशन पुल का थियोरी है, ठीक है। ट्रांसपिरेशन पुल की थियोरी में आपके रूट प्रेशर में डीपीडी बढ़ते जाता है, जिसके वजह से पानी एब्जॉर्ब होते जाता है, रूट हेयर पानी को एब्जॉर्ब करते रहता है, इसके वजह से पानी ऊपर ऊपर जाता है बिना एटीपी के। All this happens passively, क्योंकि अपन ने पढ़ा ना 98% वाटर पैसिव प्रोसेस से एब्जॉर्ब होता है। तो कोहेशन टेंशन, हाँ इसका भी ड्रॉबैक था, ट्रांसपिरेशन पुल का भी ड्रॉबैक था जो हम अभी आगे देखेंगे, ठीक है। ड्रॉबैक ऑफ ट्रांसपिरेशन थियोरी, पहले ये देख लेते हैं कोहेशन टेंशन थियोरी क्या थी। कोहेशन टेंशन थियोरी बोलो या ट्रांसपिरेशन पुल थियोरी बोलो, दोनों सेम है। ये थियोरी हमको दी थी डिक्सन एंड जॉली ने 1894 में। ये दो प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस्ड है, एक कोहेशन एंड अधेशन और एक ट्रांसपिरेशन पुल। तो कोहेश ट्रांसपिरेशन पुल हमने देख लिया। कोहेशन अधेशन मतलब क्या होता है, आपका जो वाटर मॉलिक्यूल है, अपन एकदम स्टार्टिंग में पढ़ा था, water molecule shows high cohesive and adhesive forces, जिसके वजह से आपका root hair easily water absorb करता है। भले ही रूट हेयर के सेल किसी भी केमिकल से बने हुए हो, वो इजीली वाटर एब्जॉर्ब कर सकता है, क्योंकि water have high cohesive and adhesive forces. पर इसके वजह से भी इतना ज्यादा एब्जॉर्प्शन नहीं होगा ना कि 60-60 मीटर तक पानी अपने आप पहुंच जाए। तो इसके लिमिटेशंस क्या थे कि ट्रांसपिरेशन पुल करने के लिए सबसे पहली बात तो आपका वाटर का जो कॉलम है वो अनब्रोकन होना चाहिए। बट रियल लाइफ में आपके जाइलम के बीच में रात के टाइम पे बहुत सारे गैस बबल्स भी ट्रैप हो जाते हैं, जिसकी वजह से वाटर का कॉलम ब्रेक हो जाता है। इस मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग आपका ट्रैकिड्स ज्यादा एफिशिएंट है एज कंपेयर टू वेसल। पर मैंने अब भी बोला ना, पानी वेसल के थ्रू फ्लो होता है, ट्रैकिड फाइबर्स के थ्रू पानी कभी फ्लो नहीं होता है, ठीक है।
So vessels are more evolved than tracheids, तो ये थियोरी रिजेक्ट हो गई। अगर आपका प्लांट के ऊपर, अगर समझो पत्ते के ऊपर हम वैसलीन लगा दें तो आपका ट्रांसपीरेशन स्टॉप हो जाएगा क्योंकि हमने स्टोमाटा को ब्लॉक कर दिया। फिर भी आपको दिखाई देगा कि नीचे से वाटर एब्जॉर्ब हो रहा है। इसका मतलब अपना ट्रांसपीरेशन के ऊपर भी अपना वाटर एब्जॉर्प्शन पूरी तरीके से डिपेंडेंट नहीं है। एंड ट्रांसपीरेशन मतलब वाटर एब्जॉर्प्शन ड्राई फॉरेस्ट में भी होता है, डेसिडियस फॉरेस्ट मतलब ड्राई फॉरेस्ट में भी होता है, जब उसके सारे पत्ते गिर जाते हैं तब भी, मतलब जब आपका पेड़ पूरा सूख जाता है ऑटम सीजन में तो भी उसमें वाटर एब्जॉर्प्शन चालू रहता है। तो ट्रांसपीरेशन पुल का थियोरी भी एक्सेप्ट नहीं हुआ। और फिर लेकिन अभी तक सबसे ज्यादा थियोरी यही वाली एक्सेप्टेड है, this is the widely accepted theory. भले इसके ड्रॉबैक्स है बट इसके ऊपर और रिसर्च चालू है। आप लोग बनो फ्यूचर बॉटनिस्ट और आप लोग बताओ कि कौन सी थियोरी ज्यादा करेक्ट है, ठीक है। चलो कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं। Select the incorrect statement from the following. Turgidity increases turgor pressure of the cell, correct. In a fully turgid cell, turgor pressure is equals to wall pressure. In a fully turgid cell, turgor pressure is equals to wall pressure and operates in same direction. ये wrong है। Turgor pressure is equal to wall pressure, पर wall pressure का direction opposite होता है, it is not same. In a fully turgid cell, DPD is zero. This is also correct. Only option number turgidity increases the turgor pressure of the cell. ये नहीं, गलती से ये टिक हुआ है, इसका आंसर ये आएगा, सी आएगा। ये गलती से टिक हुआ है, इसका correct answer is option number C. This is the incorrect statement. Which of the following about diffusion pressure deficit is correct? Diffusion pressure deficit के केस में कौन सा आंसर करेक्ट है? DPD is equals to OP minus WP, correct. Diffusion pressure high रहेगा तो ऑस्मोटिक प्रेशर हाई रहता है और टर्गर प्रेशर लो रहता है। And turgor pressure is equals to wall pressure. ये देखो DPD is equals to OP minus WP, सिर्फ यही वाला इक्वेशन राइट है, बाकी सारे इक्वेशंस रॉन्ग है, ठीक है। नेक्स्ट, फ्लैसिड सेल में turgor pressure is zero, correct, तो DPD is equals to OP. Yes. Next, special proteins which help in facilitated diffusion, ये कौन से प्रोटीन से बनता है? एक्वापोरिन्स, जो वाटर को एक मेम्ब्रेन से दूसरे मेम्ब्रेन के आर पार होने में हेल्प करते हैं। Water potential of protoplasm is equal, protoplasm मतलब साइटोप्लाज्म, ये जो पूरा पाथवे मैंने लिख के बताया था ये वाला, कि अपना जो वाटर पोटेंशियल होता है वो प्रोटोप्लाज्म का इक्वल होता है, but it is opposite in direction. ये देखो साइटोप्लाज्म में सेल होते हैं, सेल ऑर्गेनल्स केमिकल से बनते हैं, तो it is equal but opposite in sign to DPD. किसके अपोजिट होता है ये? डीपीडी के अपोजिट होता है, ठीक है।
It is equal but opposite in sign to DPD. मैंने आपको बोला उस पैराग्राफ में से क्वेश्चन आता है। चलो अब पढ़ते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ मिनरल आयंस के बारे में। ये वाला टॉपिक और आपके चैप्टर नंबर सेवन में जो मिनरल्स वाला टॉपिक है, दोनों टॉपिक एग्जैक्टली सेम है। तो इस टॉपिक को ध्यान से सुनना, तो चैप्टर वाला सेवन वाला जो मिनरल टॉपिक है वो भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओके, तो मिनरल आयंस के बारे में हमको क्या पता है? सॉइल से अपना मेन मिनरल आयंस आता है और मिनरल्स की मदद से ही हमारा प्लांट में अलग अलग टाइप के सॉलिड और क्रिस्टल, क्रिस्टलाइन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स फॉर्म होते हैं जो अर्थ क्रस्ट से मिलते हैं। मिनरल्स बहुत इंपॉर्टेंट है प्लांट के डे टू डे लाइफ में, क्योंकि मिनरल्स की वजह से ही आपका फूड का फॉर्मेशन कंप्लीट होता है। ठीक है, अब प्लांट में कौन से टाइप के मिनरल्स होते हैं? नेचर में there are total 36 to 40 elements जो आपके प्लांट के लाइफ में इन्वॉल्व होते हैं। इसमें से कुछ मिनरल्स ऐसे हैं जिसको आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते, जो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि carbon, hydrogen, oxygen, phosphorus, nitrogen, sulphur, magnesium. ये सबसे ज्यादा लार्ज क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं। तो जो मिनरल्स लार्ज क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं, जिन मिनरल्स का ज्यादा रोल होता है, उसको बोलते हैं मैक्रो एलिमेंट्स। और जो मिनरल्स थोड़े कम क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं उनको हम बोलते हैं माइक्रो एलिमेंट्स, जो सिर्फ एंजाइम्स को एक्टिवेट करने में हेल्प करते हैं। जब आप प्लांट को जला के उसके ऐश का केमिकल एनालिसिस करते हो तो आपको पता चलता है कि उसने अपने वाटर से कौन से कौन से टाइप का मिनरल एब्जॉर्ब किया है, वाटर की मदद से कौन से कौन से मिनरल्स उसने ऊपर लिए हैं। ये जो मिनरल्स हैं ये प्लांट के ऊपर की डायरेक्शन में खींचे जा रहे हैं, यानी कि अगेंस्ट द ग्रेविटी, और ये प्रोसेस एटीपी की मदद से होता है। मतलब it is an active process जिसमें आपका जो वाटर जब ऊपर जाता है उसी टाइम पे आपका मिनरल्स भी प्लांट के थ्रू ऊपर जाता है, क्योंकि मिनरल्स की जरूरत प्लांट के apex, lateral part, young leaves, tissues, flower, fruit सब में पड़ती है। इसीलिए मिनरल्स का सोर्स क्या है? रूट, क्योंकि मिनरल्स रूट के थ्रू एंटर करते हैं और प्लांट के टिप तक जाते हैं। सो मिनरल्स रूट से एंटर करके आपके प्लांट के सिंक यानी कि लीफ तक पहुंच जाते हैं। ये अपना मेन काम होता है मिनरल ट्रांसपोर्टेशन का। सिर्फ सॉइल से आपको मिनरल्स मिलता है ऐसा जरूरी नहीं है। बहुत बार क्या होता है, प्लांट के खुद के जो लीव्स और ओल्डर टिश्यूज हैं, जब ये मर जाते हैं, पत्ता जब ड्राई होके नीचे गिरता है तो वो नीचे गिरने से पहले अपने मिनरल्स प्लांट में छोड़ के जाता है। ऐसे मिनरल्स को बोलते हैं मोबिलाइज्ड मिनरल्स, जैसे कि फॉस्फोरस, सल्फर, नाइट्रोजन। बट कुछ ऐसे मिनरल्स होते हैं जो अपने साथ साथ उस मिनरल को भी लेके चले जाते हैं, उसको बोलते हैं रीमो, नॉट रिमोबिलाइज्ड, तो जैसे कि कैल्शियम। ठीक है, अभी यहाँ पे जाइलम का जब आप वाटर टेस्ट करते हो तो आपको उसमें पता चलता है कि नाइट्रोजन ऑर्गेनिक फॉर्म में भी प्रेजेंट होता है in the form of amino acid और इनऑर्गेनिक फॉर्म में भी प्रेजेंट होता है, और थोड़ा थोड़ा फॉस्फोरस और सल्फर ये भी इनऑर्गेनिक फॉर्म में ट्रैवल होता है, पर ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट क्या है?
पहले ऐसे माना जाता था कि xylem transports inorganic and phloem transports organic molecule, पर अब ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि अब ऐसा देखा गया है कि जाइलम और फ्लोएम के बीच में भी मटेरियल्स का एक्सचेंज होता है। इसके वजह से हम ऐसा नहीं बोल सकते कि जाइलम सिर्फ इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट करता है और फ्लोएम सिर्फ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट करता है। दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट है for successful translocation of minerals and food. ठीक है, तो देखो मिनरल्स आपके जाइलम से आपके प्लांट के ऊपर तक जाता है और फ्लोएम से खाना आपके रूट तक आता है। सो, दोनों इक्वली रिस्पॉन्सिबल है। ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड की अगर मैं बात करूं तो फूड को ट्रांसपोर्ट करने के लिए हमको मदद लगती है फ्लोएम टिश्यू की। खाना कहाँ पे बनता है? आपके लीफ में, जहाँ पे क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं। तो जहाँ पे खाना बनता है उसको बोलते हैं सोर्स, यानी लीफ is the source. और ये खाना कहाँ पे यूज होता है? जहाँ पे क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, जैसे रूट, स्टेम। ये सारा खाना जो लीफ में बनता है वो लीफ से आपके रूट और स्टेम तक आता है, तो उसको हम बोलते हैं सिंक। तो food always travels from source to sink. और ये जो खाना है ये प्लांट के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक होता है, इस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड। तो ये प्रोसेस समझने के लिए आपको पहले तो ये समझना पड़ेगा कि फ्लोएम के लिए भी रिंगिंग एक्सपेरिमेंट करके देखा गया था। जब फ्लोएम टिश्यू को कट किया तो ऊपर ऊपर पूरा आपका फ्लोएम का टिश्यू मोटा हो गया, इसका मतलब खाना ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है। इससे क्या पता चला था कि आपका जो फूड है वो हमेशा ऊपर से नीचे की तरफ आता है, नीचे से ऊपर नहीं जाता है। तो इससे हमको पता चला कि your food is always transported in longitudinal direction. लेकिन बाद में यह भी पता चला कि खाना लेटरल डायरेक्शन में भी ट्रांसपोर्ट होता है, फ्रॉम फ्लोएम टू पिथ या फ्लोएम टू कॉर्टेक्स। मतलब ऐसे फ्लोएम से अगर ये पिथ की तरफ जाएगा, देखो ये आपका फ्लोएम है, अगर ये फ्लोएम से पिथ की तरफ गया तो इस ट्रांसपोर्ट को हम बोलते हैं रेडियल ट्रांसपोर्ट। और अगर आपका खाना फ्लोएम से कॉर्टेक्स की तरफ गया तो इसको बोलते हैं टेंजेंशियल ट्रांसलोकेशन। सिर्फ ये ऐसे आपको कंफ्यूज करने के लिए नाम दिया है, पर इससे एक चीज ये पता चलती है कि खाना नीचे भी आता है और ऊपर भी जाता है, ऊपर न्यू लीव्स के पास भी जाता है। इसका मतलब खाना दोनों डायरेक्शन में ट्रेवल करता है। सो बाय डायरेक्शनल प्रॉपर्टी हमको पता चली कि phloem transports bi directional food, ठीक है। और इस फूड में क्या प्रेजेंट होता है? ज्यादा करके सुक्रोज प्रेजेंट होता है, बट इसमें शुगर, अमीनो एसिड्स और हार्मोन्स भी होते हैं जो फ्लोएम की मदद से ट्रांसपोर्ट होते हैं। ये आपका सीईटी क्वेश्चन है। पीछे आते हैं, फूड हमेशा कैसे ट्रांसपोर्ट होता है बच्चा? Food is always transported from sucrose and along the concentration gradient. मतलब खाना हमेशा ऊपर से नीचे आएगा क्योंकि लीफ में आपका खाना बनता है, ठीक है, इन वर्टिकल और लेटरल डायरेक्शन। वर्टिकल ट्रांसलोकेशन मतलब क्या होता है? लीफ में खाना बनके रूट के पास आता है। और जब आपकी सीड से नया प्लांट बनता है तो उस टाइम पे हमको अपवर्ड ट्रांसलोकेशन भी देखने मिलता है, क्योंकि सीड के अंदर आपका जो एंडोस्पर्म है ये उसका खाना है। जब नया स्टेम और नया लीफ बनेगा तो खाना नीचे से ऊपर आएगा, तो बाय डायरेक्शनल इफेक्ट हमको देखने मिलता है। ये देखो, ये आपका फ्लोएम टिश्यू है, ये सीव ट्यूब है, ये फ्लोएम फाइबर्स है। तो आपका जो खाना है वो आपके सीव ट्यूब के मदद से ट्रांसपोर्ट होता है in longitudinal and lateral direction, ठीक है।
मैकेनिज्म भी एक्सप्लेन किया गया है। अभी बहुत सारे अलग अलग साइंटिस्ट लोगों ने अलग अलग मैकेनिज्म दिया था। इसमें से जो प्रेशर फ्लो थियोरी है जो हमको अर्नस्ट मंच ने दी थी, ये थियोरी सबसे ज्यादा फॉलो की जाती है। इस थियोरी में क्या बताया गया है कि जो अपना लीफ है, इस लीफ के पास क्लोरोप्लास्ट है, ये फोटोसिंथेसिस करके खाना बनाता है, तो इसको हम बोलते हैं सोर्स। हमेशा याद रखो खाना कौन से फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता है, सुक्रोज के फॉर्म में। तो आपके लीफ के पास सुक्रोज का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया है, पर इसके पास पानी का कॉन्सेंट्रेशन कम है, यानी कि इसको प्यास लगेगी तो ये अपने बाजू के सेल से पानी मंगाता है, ये एंडोऑस्मोसिस करता है। क्या करता है, ये पानी को एब्जॉर्ब करता है, मतलब ये एंडोऑस्मोसिस करता है। तो बाजू में जो जाइलम वेसल है वो जाइलम वेसल अपना पानी लीफ को दे देती है। अब लीफ सेल क्या हो गया, पानी और खाने की वजह से अब ये सेल एकदम टर्जिड हो गया, तो टर्जिड होने की वजह से इसका पेट पूरा भर गया है, तो अब ये अपना थोड़ा सा खाना आगे ट्रांसफर कर देता है। इसको बोलते हैं प्रेशर फ्लो और इसको बोलते हैं loading of vein, loading of phloem vessel या लोडिंग ऑफ वेन। आपका खाना लीफ से फ्लोएम में आ गया। अब फ्लोएम से ये बराबर रूट तक कैसे जाता है, क्योंकि रूट के पास पानी ज्यादा है, उसको खाने की जरूरत पड़ती है। रूट के पास पानी ज्यादा है, उसको खाने की जरूरत पड़ती है, तो आपका ये खाना जब रूट के पास जाता है, इसको हम बोलते हैं सिंक। तो ये खाना रूट एब्जॉर्ब करके उसको स्टार्च के फॉर्म में कन्वर्ट करती है। अभी रूट के पास ऑप्शन रहता है, या तो तुम अपने पास पानी रखो या तो खाना रखो। तो रूट को खाने का लालच है, क्योंकि रूट पानी एब्जॉर्ब कर करके कंटाल जाती है, तो रूट अपने पास खाना स्टोर करती है, पर अब उसके पास पानी रखने के लिए जगह नहीं है, तो वो अपना पानी फिर से जाइलम को दे देती है और फिर जाइलम ये पानी जाके वापस आपके लीफ को दे देता है। तो जब आपका खाना रूट के पास आ जाता है, इसको हम बोलते हैं अनलोडिंग ऑफ द वेन. इसको हम क्या बोलते हैं, अनलोडिंग ऑफ द वेन. इतना सिंपल है प्रेशर फ्लो थियोरी। लीफ में खाना बना, जाइलम से पानी आया, टर्जिडिटी बढ़ी, तो वो खाना फ्लोएम वेसल में आ गया, इसको बोलते हैं loading of vein. Phloem vessel से वो खाना सिंक में जाएगा, यानी रूट सेल के पास जाएगा। रूट सेल उस खाने को स्टोर करके स्टार्च में कन्वर्ट करेगी, जिसकी वजह से रूट सेल का टर्जिडिटी बढ़ जाएगा। तो रूट सेल पानी को बोले कि चल अभी तू जा, मैं खाना थोड़ा अपने पास स्टोर करती हूँ। तो रूट अपना पानी जाइलम को दे देता है और जाइलम फिर से वो पानी जाके लीफ को देता है, जिसकी वजह से आगे फोटोसिंथेसिस कंटिन्यू रहता है। अभी इस थियोरी का सिर्फ एक ऑब्जेक्शन था कि इसमें हमको सिर्फ एक ही फ्लो समझ में आया कि लीफ से खाना रूट की तरफ आ रहा है। इसमें लीफ से खाना ऊपर वाले लीफ की तरफ कैसे जाता है वो नहीं समझा, क्योंकि प्लांट की हाइट जब बढ़ती है तो अपर लीव्स को भी तो अपर स्टेम को भी तो खाना चाहिए। तो इसमें हमको बाय डायरेक्शनल मैकेनिज्म नहीं समझ में आया। और according to Munch pressure flow theory is purely physical process, इसमें ज्यादा केमिकल रिएक्शंस या एटीपी प्रोसेस के बारे में ज्यादा कुछ बताया ही नहीं है। तो ये इस थियोरी का ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्शन था। ट्रांसपीरेशन मतलब क्या होता है आपको अभी तो अच्छे से समझ में आ गया होगा। जब आपके लीफ में से वाटर इवेपोरेट होता है उस प्रोसेस को हम बोलते हैं transpiration. Hardly 5% of total water absorbed by root is utilized for cell expansion and plant growth. बाकी का 95% आपका पानी वापस बाहर इवेपोरेट हो जाता है और उसमें से भी 95% में से भी 1% water is lost in the form of liquid. देखो ठंडी के मौसम में आपने देखा होगा कि आपके पत्ते के ऊपर ओस जमी रहती है, तो वो ओस को हम बोलते हैं गटेशन, ठीक है। उस ओस को हम क्या बोलते हैं, गटेशन। ये देखो लिक्विड के फॉर्म में वाटर इवेपोरेट हो रहा है, और ये लिक्विड के फॉर्म में कैसे होता है, क्योंकि यहाँ पे छोटे छोटे पोर्स होते हैं, उन छोटे छोटे पोर्स को हम बोलते हैं हाइड्रोथोड्स, जिसकी मदद से आपका वाटर के फॉर्म में लिक्विड इवेपोरेट होता है, मतलब बाहर जाता है। और बाकी का 99% वाटर वेपर के फॉर्म में रिलीज होता है। ध्यान से सुनो, 100% वाटर में से 5% पानी यूज होता है, 95% बाहर चला जाता है। ये 95% में से 1% वाटर लिक्विड फॉर्म में रिलीज होता है, बाकी 99% वाटर वेपर के फॉर्म में रिलीज होता है। जब हम पानी को वेपर के फॉर्म में रिलीज करते हैं उस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसपीरेशन, और ये transpiration leaf, stem, flower, fruit कहीं से भी हो सकता है, ठीक है। अगर आपका वाटर ट्रांसपीरेशन लीफ से हो रहा है तो उसको हम बोलेंगे फोलियर ट्रांसपीरेशन। अगर अपना वाटर ट्रांसपीरेशन क्यूटिकल से हो रहा है तो क्यूटिकुलर ट्रांसपीरेशन। इधर देखो, अगर क्यूटिकल मतलब अपने लीफ के ऊपर ये जो वैक्सी लेयर होती है, अगर यहाँ से ट्रांसपीरेशन हुआ तो इसको बोलेंगे क्यूटिकुलर ट्रांसपीरेशन। बड़े बड़े प्लांट्स में छोटे छोटे होल्स होते हैं, लेंटिसेल्स। अगर लेंटिसेल से वाटर इवेपोरेट हुआ तो इसको बोलेंगे लेंटिकुलर ट्रांसपीरेशन। अब इसमें आपको याद क्या रखना है, 8 टू 10% वाटर क्यूटिकल से इवेपोरेट होता है और ये दिन और रात दोनों टाइम पे होता है, और इसका इवेपोरेशन क्यूटिकल के थिकनेस के ऊपर डिपेंड करता है। क्यूटिकल मतलब natural wax layer which is present on the leaf. इसमें क्या याद रखना है कि सिर्फ जीरो सिर्फ zero point one to one percent water is evaporated by lenticels, और ये प्रोसेस पूरे दिन होता है, दिन में भी रात में भी। बट इसमें क्या याद रखना है, स्टोमाटा की मदद से कैसे ट्रांसपीरेशन होता है। तीन टाइप का ट्रांसपीरेशन देखने को मिलता है, एपिस्टोमैटिक, हाइपोस्टोमैटिक एंड एम्फीस्टोमैटिक। मतलब अगर आपके लीफ के ऊपर के साइड स्टोमाटा ज्यादा है तो उसको एपिस्टोमैटिक बोलेंगे, नीचे के साइड अगर स्टोमाटा ज्यादा है तो हाइपोस्टोमैटिक, और अगर दोनों साइड इक्वल स्टोमाटा है तो उसको बोलेंगे एपी एम्फीस्टोमैटिक, ठीक है। Stomatal transpiration 90 to 93% of total transpiration is done by stomata, और ये ज्यादातर होता है दिन के टाइम में। तो ये चीज आपको सीईटी में पूछी जाती है, ये चीज आपको सीईटी में पूछी जाती है, और ये चीज आपको सीईटी में पूछी जाती है। ये तीन चीजें आपको सीईटी में पूछी जाती है। एक लीफ में कितना स्टोमाटा है अगर उसको कैलकुलेट करोगे तो उसको बोलते हैं स्टोमाटल फ्रीक्वेंसी, और आपके स्टोमाटा और एपिडर्मल सेल्स कितनी जगह ऑक्यूपाई करते हैं लीफ की, उसको बोलते हैं स्टोमाटल इंडेक्स। अभी यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ स्टोमाटा देखो, बहुत सिंपल है, ग्यारहवीं में भी आपने पढ़ा है। स्टोमाटा क्या करता है, ये आपके वाटर को एक्सचेंज करने में हेल्प करता है। देखो ये होल जो है इसको स्टोमाटा बोलते हैं, इसके थ्रू आपका CO2 अंदर आता है, यस, और वाटर बाहर जाता है। इधर देखो वाटर बाहर आया, CO2 अंदर गया, तो stomata is nothing but a small hole which helps in exchange of molecules. तो देखो स्टोमाटा की अगर हम बात करें तो इसके पास दो टाइप के सेल्स होते हैं, गार्ड सेल्स Stroma and accessory cells. ये देखो, ये जो बाहर ऐसे आपके हैमबर्गर या क्या बोलते हैं इसको, हॉट डॉग जैसे शेप के सेल्स है, इसको गार्ड सेल्स बोलते हैं और बीच के होल को स्टोमाटल पोर बोलते हैं। आपके ये बाजू बाजू के जो सब्सिडरी सेल्स हैं इनको हम एक्सेसरी सेल्स बोलते हैं, इसका फंक्शन हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इधर देखो, स्टोमाटा बहुत ही छोटा सा होल रहता है, ओवल शेप का रहता है। स्टोमाटा दो टाइप का होता है, सॉरी ये दो टाइप के गार्ड सेल से सराउंडेड होता है। ये आपका normal kidney shape guard cell है और ये आपका डम्बल शेप गार्ड सेल है। Kidney shape guard cells dicotyledons में देखने को मिलते हैं, ये एग्जांपल सीईटी में पूछा जाता है। और dumbbell shape guard cells grasses में देखने को मिलते हैं, ये last to last year PYQ में भी, बोर्ड्स में भी पूछा गया था, ये आपका पीवाईक्यू क्वेश्चन भी है, ठीक है। गार्ड सेल एक टाइप का एपिडर्मल सेल है, सिर्फ इसमें फर्क क्या है, दे हैव मेनी क्लोरोप्लास्ट, इसके पास बहुत सारे क्लोरोप्लास्ट होते हैं, बट ये सारे क्लोरोप्लास्ट अनडेवलप्ड होते हैं, इसीलिए ठीक से फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते हैं। साइप्रस में दोनों किडनी और डम्बल शेप के गार्ड सेल्स प्रेजेंट होते हैं। गार्ड सेल्स के पास न्यूक्लियस भी होता है, दे हैव मेनी क्लोरोप्लास्ट, इनकी अंदर की लेयर कैसी होती है, थिक होती है, और बाहर की लेयर जो होती है वो थिन होती है, जिसके वजह से ये गार्ड सेल्स ओपन और क्लोज, ये देखो गार्ड सेल्स वाटर एब्जॉर्ब करके हेवी हो जाते हैं तो ओपन हो जाते हैं, और जैसे ही इसका वाटर बाहर इवेपोरेट हो गया तो गार्ड सेल क्लोज हो जाते हैं। जब गार्ड सेल्स टर्जिड हो जाते हैं तो ओपन हो जाते हैं, फ्लैसिड हो जाते हैं तो क्लोज हो जाते हैं, ठीक है। So when guard they guard cells have the ability to change their size, यानी कि ओपन और क्लोज करने की कैपेसिटी होती है इनके पास। क्या ओपन और क्लोज करने की? स्टोमा, जो इसके बीच का होल है इसको स्टोमा बोलते हैं। स्टोमा के आजू बाजू में गार्ड सेल्स होते हैं जो एक्सेस वाटर को बाहर नहीं लूज होने देते। और एक्सेसरी सेल्स जो मैंने बोला था, ये सब्सिडरी सेल्स, ये सब्सिडरी सेल्स का मेन काम क्या होता है, इनके पास पोटेशियम आयन होता है, ये पोटेशियम आयन भी आपके गार्ड सेल्स को ओपन और क्लोज करने में हेल्प करता है। तो ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमाटा समझने के लिए आपको गार्ड सेल्स का फंक्शन अच्छे से समझना पड़ेगा। देखो जैसे ही आपके गार्ड सेल्स में ज्यादा पानी एब्जॉर्ब होगा तो आपके गार्ड सेल्स हेवी होके ओपन हो जाएंगे, जो दिन के टाइम पे होता है, ड्यूरिंग डे टाइम। अगर वाटर एब्जॉर्प्शन की वजह से गार्ड सेल्स की टर्जिडिटी बढ़ गई तो स्टोमा ओपन हो जाएगा, और अगर वाटर इवेपोरेट हो गया, ऐसे किधर गया, अगर वाटर इवेपोरेट हो गया तो गार्ड सेल्स फ्लैसिड होके फिर से बंद हो जाएंगे, ठीक है। तो इधर पे देखो क्या बताया गया है, during day time guard cells में बहुत सारा पानी आता है, जिसके वजह से टर्गर प्रेशर की वजह से गार्ड सेल्स अंदर चले जाते हैं, मतलब गार्ड सेल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं या अंदर की तरफ चले जाते हैं, जिसकी वजह से अपना स्टोमाटा ओपन हो जाता है। रात के टाइम पे क्या होता है, पानी खत्म हो गया है, रूट ने अपना एब्जॉर्प्शन प्रोसेस स्लो कर दिया है, तो गार्ड सेल्स चपटे हो जाते हैं, जिसकी वजह से पानी बाहर चला जाता है और आपका जो स्टोमाटा है वो क्लोज हो जाता है। तो ये दिन और रात में अलग अलग टेम्परेचर कंडीशंस की वजह से आपका गार्ड सेल ओपन और क्लोज होते रहता है, इसकी वजह से आपका स्टोमाटा ओपन और क्लोज होते रहता है। अभी इसके लिए एक थियोरी दी है, स्टार्च शुगर इंटर कन्वर्जन थियोरी। ये थियोरी दी थी स्टीवर्ट ने, ये थियोरी बहुत इंपॉर्टेंट है सीईटी के लिए।
आपको ये रिएक्शन देते हैं और इस एंजाइम का नाम पूछते हैं। तो बेसिकली इस थियोरी में क्या दिया है कि डे के टाइम पे अपने रूट में जो स्टार्च होता है, ये स्टार्च को कन्वर्ट करने का काम करता है फॉस्फोराइलेज एंजाइम। स्टार्च कन्वर्ट करके हमको शुगर मिल जाती है, जिसके वजह से प्लांट में ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाता है, मतलब सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से इसका डीपीडी बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ये ज्यादा पानी माँगता है। जैसे ही तुम इसको पानी दे दोगे तो गार्ड सेल टर्जिड हो जाएगा। गार्ड सेल क्या हो जाएगा? टर्जिड हो जाएगा। और टर्जिडिटी की वजह से गार्ड सेल्स श्रिंक हो जाएँगे, जिसके वजह से क्या होगा, आपका स्टोमाटा ओपन हो जाएगा। स्टोमाटा क्या हो जाता है? ओपन हो जाता है। पर रात में यही प्रोसेस उल्टा होता है। अभी दिन में एनर्जी के लिए स्टार्च ब्रेक डाउन किया, पर रात में आपको एनर्जी नहीं करनी है, एनर्जी नहीं चाहिए, तो आपका जो बचा हुआ शुगर है वो स्टार्च में कन्वर्ट हो जाता है। स्टार्च में कन्वर्ट हो जाएगा तो आपके वाटर की जरूरत नहीं है, तो जाइलम में से वाटर निकल जाएगा और आपके गार्ड सेल क्लोज हो जाएँगे। तो दिन के टाइम पे स्टोमाटा ओपन हो जाता है और रिवर्स रिएक्शन रात में होता है जब आपका स्टोमाटा क्लोज हो जाता है। So during day time and this is during night time. देखो दिन के टाइम पे जो आपके पास स्टार्च था वो सॉल्युबल शुगर में कन्वर्ट हुआ, जिसके वजह से एंडोस्मोसिस होता है, जिसके वजह से स्टोमाटा ओपन होता है। पर रात के टाइम पे क्या होता है, आपका जो शुगर है ये शुगर स्टार्च में कन्वर्ट हो जाता है, जिसके वजह से एक्सोस्मोसिस होता है, क्योंकि रूट अपने पास एक ही चीज रख सकती है, या तो स्टार्च रख सकती है या तो वाटर। तो रूट वाटर को बाहर निकाल देती है, स्टार्च अपने पास रखती है, जिसकी वजह से आपका गार्ड सेल फ्लैसिड हो जाता है, क्योंकि पानी निकल गया तो गार्ड सेल पचका हो जाएगा और आपका स्टोमाटा का पोर क्लोज हो जाएगा। और एक थियोरी थी, थियोरी ऑफ प्रोटॉन ट्रांसपोर्ट, इसमें सब्सिडरी सेल का रोल आता है। सब्सिडरी सेल्स क्या देते हैं? Potassium ions. तो इस थियोरी में क्या बोला गया है कि आपके सब्सिडरी थियोरी में आपका जो हाइड्रोजन और पोटेशियम आयंस है इसके बीच में ट्रांसपोर्टेशन होता है। मतलब दिन के टाइम पे your starch gets converted into malic acid. Starch किसमें कन्वर्ट हो रहा है? मैलिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। और ये malic acid, protons are transported to subsidiary cells and potassium ions are imported from them. तो जब अपना स्टार्च बनता है, मतलब जब अपना मैलिक एसिड बनता है, तो मैलिक एसिड हाइड्रोजन बाहर देके पोटेशियम अंदर ले लेता है। तो मैलिक एसिड के साथ जब पोटेशियम आ जाता है तो हमको मिलता है पोटेशियम मैलेट। क्या मिलता है हमको? Potassium malate. Potassium malate की वजह से अब गार्ड सेल्स को प्यास लगती है, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा हैवी मॉलिक्यूल है, तो इसकी वजह से अब गार्ड सेल्स पानी पियेंगे, पानी पी के वो टर्जिड हो जाएँगे, जिसकी वजह से आपका स्टोमाटा ओपन हो जाएगा। रात में क्या होता है, uptake of potassium ions is prevented, क्योंकि प्लांट एब्सिसिक एसिड बनाता है, तो रात के टाइम पे हम पोटेशियम आयंस को फिर से बाहर फेंक देते हैं। रात में ये प्रोसेस उल्टा हो जाता है, रात में पोटेशियम आयंस को बाहर फेंक देते हैं, हाइड्रोजन आयंस को अंदर ले लेते हैं, जिसकी वजह से स्टोमाटा क्लोज हो जाता है। तो प्रोटॉन ट्रांसपोर्ट थियोरी में क्या बोला है, अंदर का हाइड्रोजन बाहर, बाहर का पोटेशियम अंदर। अगर दिन के टाइम पे ऐसा हुआ तो आपके सेल का टर्जिडिटी बढ़ेगा, जिसकी वजह से गार्ड सेल्स पानी पिएंगे और खुल जाएँगे। और रात के टाइम पे उल्टा प्रोसेस होता है। एब्सिसिक एसिड पोटेशियम आयन को बाहर फेंक देता है, जिसके वजह से गार्ड सेल्स अपना पानी फेंक देते हैं, जिसकी वजह से गार्ड सेल्स बंद हो जाते हैं और आपका स्टोमाटा क्लोज हो जाता है। So this is proton transport theory and this is starch sugar interconversion theory. इसमें ये एंजाइम का नाम याद रखना है और इसमें ये याद रखना है कि अपने जो सब्सिडरी सेल्स है, ये subsidiary cells potassium ion provide करते हैं। इसीलिए मैंने आपको बोला था ये सेल का इंपॉर्टेंस हम आगे पढ़ेंगे। So we are done with this chapter. चलो कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं। अयो सॉरी, एक और बाकी है, सिग्निफिकेंस ऑफ ट्रांसपिरेशन। एडवांटेज क्या है ट्रांसपिरेशन का? प्लांट में एक्सेस वाटर नहीं रहता है, सब इवेपोरेट हो जाता है। पैसिव एब्जॉर्प्शन करने में हेल्प करता है ये रूट से, वाटर को ऊपर ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है। जब स्टोमाटा ओपन होता है तो ही गैसियस एक्सचेंज होगा, गैसियस एक्सचेंज होगा तो ही फोटोसिंथेसिस होगा। तो ये सब ट्रांसपिरेशन के वजह से होता है। सेल का शेप इसके वजह से मेंटेन रहता है क्योंकि ज्यादा पानी भी नहीं, कम पानी भी नहीं। ट्रांसपिरेशन की मदद से एनवायरनमेंट का टेम्परेचर ठंडा रहता है क्योंकि प्लांट से कंटिन्यू मॉइस्चर रिलीज होता है। इसका डिसएडवांटेज क्या है? अगर ज्यादा ट्रांसपिरेशन हो गया तो प्लांट ड्राई होके मर जाएगा। ट्रांसपिरेशन जरूरी भी है और नहीं भी जरूरी है। तो इस पैराग्राफ में क्या बोला है कि अगर ट्रांसपिरेशन स्टॉप हो गया, अगर स्टोमाटा ओपन नहीं हुआ तो फोटोसिंथेसिस स्टॉप हो जाएगा, रेस्पिरेशन स्टॉप हो जाएगा। और अगर ज्यादा ट्रांसपिरेशन हो गया तो भी आपका प्लांट ड्राई हो जाएगा। तो ज्यादा फोटोसिंथेसिस भी नहीं होना चाहिए, कम भी नहीं होना चाहिए, दोनों बैलेंस में होना चाहिए। इसीलिए कर्टिस ने क्या बोला कि ट्रांसपिरेशन ये एक ऐसी चीज है जो कम हो तो भी प्रॉब्लम, ज्यादा हो तो भी प्रॉब्लम, इसीलिए इसको नेसेसरी इविल बोला है। मतलब ये बैलेंस में रहे तो अच्छा है, नहीं तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। ठीक है, now I declare this chapter हाँ over finally. So let us see some MCQs. Water potential of pure water is always zero. In a plant cell the shrinking of protoplasm, आपका जब सेल का प्रोटोप्लाज्म श्रिंक होता है इसका मतलब उसका वाटर बाहर आ गया, मतलब सेल क्या हो गया, प्लाज्मोलिसिस दिखा रहा है। ठीक है, ड्यूरिंग प्लाज्मोलिसिस आपका टर्गर प्रेशर जीरो हो जाता है क्योंकि सेल पूरा श्रिंक हो गया है, सेल श्रिंक हो जाता है और अपने वॉल से दूर चला जाता है। रेसीड मतलब फार, तो all of these. Which of the following statement is incorrect? Water and salt are taken simultaneously, correct. Plant absorb one thing at a time, either water or inorganic salt. दोनों चीजें एक साथ एब्जॉर्ब हो सकती है प्लांट में, वाटर भी और सॉल्ट भी। Plant absorb excess quantity of water, no, जितना चाहिए उतना ही एब्जॉर्ब होता है डीपीडी और ओपी की वजह से। So the incorrect statement is option number B. Active transport is characterized by, active transport मतलब एटीपी चाहिए, ये सिर्फ कुछ प्रोसेसेस के लिए रिक्वायर्ड होता है और इसमें स्पेशल मेम्ब्रेन प्रोटीन की जरूरत पड़ती है क्या? हाँ, स्पेशल मेम्ब्रेन की प्रोटीन जरूरत पड़ती है जो आपको चैनल एक्टिवेट करने में हेल्प करते हैं। So all of the above are the correct option.
ओके, सो अभी नेक्स्ट चैप्टर, जैसे कि मैंने आपको बोला दोनों बॉटनी के चैप्टर्स एक दूसरे से रिलेटेड है, तो पहले बॉटनी करके खत्म करते हैं, है ना, दस मार्क्स आपका कंप्लीट हो जाएगा। सो नेक्स्ट चैप्टर जो मैं स्टार्ट करने वाली हूँ that is plant growth and mineral nutrition. I hope आपको मेरे One Shot Lecture से हेल्प मिल रही है। ये जितने भी चैप्टर्स मैं कवर कर रही हूँ इसका नोट्स हम फ्री में, ये चैप्टर के जो नोट्स हैं इसका मैं फ्री में अपने ऐप पे अपलोड करती हूँ, तो आपको बस ऐप इंस्टॉल करके लॉगिन करना है और ये फ्री मटेरियल चेक करना है। इसमें आपको जितने भी वन शॉट्स मैंने अभी तक कवर किए हैं सारे के सारे पीडीएफ मिल जाएंगे। और आप वरदान बैच को भी चेक कर सकते हो, इसके भी लेक्चर सेवन मार्च से कंटिन्यू होने वाले हैं। इस बैच में हमने फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर लिया है और फर्स्ट चैप्टर में हमने एक सौ चालीस एमसीक्यूज प्रैक्टिस किए हैं, प्लस आपको ऑलरेडी छह मॉक टेस्ट दे दिया गया है, यानी सिक्स हंड्रेड से भी ज्यादा एमसीक्यूज ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के पीवाईक्यूज आपको दे दिए गए हैं जो आपको किसी बुक में नहीं मिलेंगे, तो आप वरदान बैच के बारे में भी देख सकते हो, ठीक है। I hope आपको ये वीडियो काफी ज्यादा हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज इसको महाराष्ट्र के ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स के साथ शेयर करो। चैनल पे अगर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करो ताकि महाराष्ट्र के हर एक बच्चे तक ये वीडियो पहुंच सके। इसलिए आपको ये शेयर करना है, बस मेरी इतनी हेल्प करनी है, बाकी हम तो आपके लिए काम कर ही रहे हैं। अभी फिर मेरी आवाज ऐसे लग रहा है कि बैठने लगी है, होप करो कि आवाज ना बैठे, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक कर देना। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care of your health, keep preparing and keep watching our videos. Bye bye, take care, see you.